jee mains जनवरी अटेम्प्ट की बात करें तो इस अटेम्प्ट तक सर मेरे को क्या क्या करना है कि मैं इस अटेम्प्ट में फोड़ दूं। goc के maximum 90% of the questions contains acidic strength, basic strength, इनकी एप्लीकेशन, इसके ऊपर 90% goc के सवाल आते हैं, चाहे वो jee mains हो चाहे वो jee advanced। कई बार हम सवाल तो कर लेते हैं, हमारा थॉट प्रोसेस सही नहीं होता, तो लेकिन हमारा डिस्कस भी हो चुका है क्लास में। मैं क्या कह रहा हूं आपको, हर क्वेश्चन में कुछ न कुछ सिखाने की कोशिश करूंगा, है ना। इन चारों की बात करें तो मोस्ट बेसिक के लिए सबसे पहले देखते हैं अवेलेबिलिटी, लोकलाइज है या डीलोकलाइज है। लोकलाइज है तो बहुत शानदार है, अवेलेबल है। डीलोकलाइज मतलब रेजोनेंस कर रहा है तो अवेलेबल नहीं है। नमस्कार नमस्कार नमस्कार, आप सभी को रोहित सर का प्यार भरा नमस्कार। A very good morning to all of you. JEE Challengers Q and A, question and answer वाला जो चैलेंज वाला जो पार्ट है, इस सीरीज में सर स्पेशल क्या है? अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूं तो लास्ट ईयर एक ऐसा बैच आया था, इसका नाम था वरुण बैच। वरुण बैच ने बहुत तहलका मचाया था बिकॉज, uh, बहुत अल्ट्रा प्रो रिजल्ट्स आए थे। कहीं ना कहीं ये सीरीज उसी का एक सब पार्ट है। मतलब सर अभी अभी आपका jee mains आ रहा है, तो मैंने इस सीरीज में एक बड़ा ऑर्गेनिक की बात करूं तो ऑर्गेनिक के अंदर हम आज जो शुरू करेंगे that is a goc। So sir इसमें स्पेशल क्या है, हमें अभी jee mains, क्योंकि कई सारे बच्चों के दिमाग में एक बात चल रही होती है, क्या ये मुझे सीरीज देखनी चाहिए सर, मैं लक्ष्य में हूं, मैं प्रयास में हूं, मैं इसमें है, मैं यहाँ पढ़ता हूं, मैं वहां पढ़ता हूं, कोई फर्क नहीं पड़ता। सीरियसली बता रहा हूं, अगर आपको मैं बात करूं आपके jee mains जनवरी अटेम्प्ट का, ठीक है, jee mains जनवरी अटेम्प्ट की बात करें तो इस अटेम्प्ट तक सर मेरे को क्या क्या करना है कि मैं इस अटेम्प्ट में फोड़ दूं। तो सबसे पहली चीज जो होती है, first thing you must have to cover is your notes plus homework questions जो आपने किए होंगे, ये आपको करना ही चाहिए, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सर मैंने होमवर्क के टाइम पे भी कुछ PYQ किए थे, तो आप गलत हैं। मैं उन PYQs को बहुत कंसिडर नहीं करता हूं, क्योंकि आपने टॉपिक पढ़ा, सवाल कर लिया, आपको याद हो गया, तो आपको एक, एक फॉल्स इल्यूजन में आप चल रहे हैं कि मेरे से PYQ हो गए। PYQ आपने नहीं, टीचर ने किए, मैंने भी करा है, तो मैंने टॉपिक खत्म होने के बाद करवाए। अगर आपने टॉपिक के साथ साथ PYQs किए हैं तो टॉपिक पढ़ा, PYQ कर लिया, तो आपने PYQ खुद से नहीं किया। वो तो मैंने आपको बताया, मैंने कहा ये तो बिल्कुल स्कूल वाला पैटर्न हो गया। स्कूल में आपने देखा होगा मैथ्स के अंदर <clears throat> एक्सरसाइज हम सॉल्व करते हैं। मुझे आज भी याद है बचपन में तो मैं मैथ्स की बुक मतलब एनसीईआरटी किया करता था, तो एक्सरसाइज सॉरी उसके क्वेश्चन देखे, एग्जांपल्स, पांच एग्जांपल देख के समझ में आ गया क्या है, और अगले जैसे ही एक्सरसाइज पाया एक्सरसाइज पूरी हो गई, बोले वाह, मतलब मैथ्स का बॉन्ड हो गया, जबकि मैथ्स वो कभी थी नहीं। मैथ्स की समझ कभी नहीं आएगी आपको, उस टॉपिक की समझ कभी नहीं आएगी कि क्या करना था, कैसे सोचना था। और अब ग्यारहवीं बारहवीं में आने के बाद तो चीज़ें और टफ हो जाती हैं। तो हम जेई की तरफ मूव करते हैं तो कहीं ना कहीं चीज़ें रटने से ज़्यादा समझने की तरफ जाती है। समझ रहे हो? आपको समझना बात को, तीन घंटे में पचहत्तर क्वेश्चन करने होते हैं। नीट के अंदर तीन घंटे में वो बेचारों को एक सौ अस्सी क्वेश्चन करने होते हैं। कहीं ना कहीं ये डिफरेंस भी आप देख सकते हैं, आपसे ढाई गुना अप्रोक्सीमेट ढाई गुना क्वेश्चन उनको करने हैं। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो उनके पास तो एक मिनट का एक क्वेश्चन है, आपके पास तीन मिनट का एक क्वेश्चन है अप्रोक्सीमेट, तो मान के चल रहा हूं ढाई मिनट मान लो, दो मिनट मान लो। लेकिन कहीं ना कहीं आपको भी पता है कि इसीलिए आपके केस में आपको एफिशिएंसी, आपका नॉलेज बहुत अच्छा होना चाहिए। स्पीड जरूरी नहीं है, स्पीड तो मैटर करती है, पर पहले आपको आना जरूरी है। याद कर लिया तो उससे आप वहां बहुत अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। इसीलिए PYQs बहुत जरूरी है। अब jee mains जनवरी अटेम्प्ट को फोड़ने का सबसे पहला तरीका यह है। फिर आपकी डीपीपीज है। सर मेरा बैकलॉग है, मैं ये नहीं कर पाऊंगा, that is your choice, पर ये काम तो कर ही लेना। और तीसरा आता है आपका PYQs और चौथा आता है मॉड्यूल। मैं आपको ईमानदारी से कह रहा हूं, ये चारों जिसने अच्छे से कर लिया वो एडवांस भी फोड़ देगा, क्योंकि मेंस और एडवांस की थ्योरी अलग नहीं होती। पहले भ्रम था लोगों को कि मेंस एडवांस अलग, मेंस पहले पढ़ेंगे एडवांस बाद में पढ़ेंगे, वो पहले वो बात क्यों पहले बात बात ही पड़ेगी, सब एक ही है। तो इन चारों के अंदर सबसे पहला काम जो हम करेंगे वो ये आप कर चुके होंगे, ये आप कर चुके होंगे, ये आपने नहीं भी किया तो आप इस पर सीधा स्किप, मतलब इसको स्किप करके सीधा यहाँ आ सकते हैं। ये आपकी चॉइस है, समय है तो ये कीजिए और आ, मेरे हिसाब से करना चाहिए। ये वाला पार्ट मैं कराऊंगा, that will be JEE challenger, that will be JEE. Sir आप केवल PYQs कराओगे मोस्टली, क्यों सर हमने कर लिए हैं? गलत है, सीरियसली कह रहा हूं। एक काम करना, अगर आपने PYQs कर भी लिए हैं, आंसर चेंज, अगर आपको आंसर याद भी है, एक काम कीजिएगा कि जब मैं आज सिखाऊंगा ना, उस समय मैं आपको केवल आंसर टिक नहीं करवाऊंगा, उस समय मैं आपको ये भी बताऊंगा कि बेटा इसमें ये गलती बच्चा करता है, इसमें अगर ये होता तो क्या होता। मेरी बात समझना, क्वेश्चन करना। आप अगर आज भी उसी गधे के पैटर्न पे चल रहे हैं कि मोस्ट बेसिक ये कट गया, ये कट गया, ये जीत गया, ये जीत गया, भाई नहीं तरीका है, ये तरीका कभी सही नहीं है। ये एग्जाम में काम आएगा जब आप बहुत फंस जाएं या जब आपको लगता है समय कम बचा है, बहुत फास्ट करना हो। सीरियसली कह रहा हूं, हम नीट वाले करते हैं ये कि ये चारों ए बी सी डी, ये कट गया, ये सबसे अच्छा, ये सबसे अच्छा कट गया, ये कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं जब हमें क्लियर कट दिख रहा हो, हमारा विजन बहुत क्लियर हो। अगर आप अभी से इस चीज की आदत डाल देंगे तो आप एग्जाम में क्वेश्चन उस डर के मारे कर भी नहीं पाएंगे। कि आपके अंदर कभी वो कॉन्फिडेंस, उसका रीजन है ना, आपके अंदर कभी भी वो कॉन्फिडेंस तो आया ही नहीं कि सवाल तो मुझे बहुत अच्छे से आता है, आप बस यही ढूंढते रहे, ये ये सबसे पहले, ये सबसे बाद, ये वो वो, अरे समझ रहे हो, डिफरेंस समझा रहा हूं कि आपकी अप्रोच, ये क्या बता रहे हो sir, approach towards the JEE mains, समझ रहे हैं? क्योंकि शुरू करने से पहले बाद में, क्योंकि मेरे को लास्ट ईयर भी बहुत गालियां पड़ी और बहुत टफ हो रहा है। टफ तो क्या होगा, अगर आप पढ़े हैं ढंग से तो जीवन में टफ कुछ नहीं होता, सीरियस कह रहा हूं दिल से, टफ कुछ नहीं होता। अगर आपने बहुत तमीज से सब्जेक्ट को सीखा है, क्यों मैथ्स में तो नहीं बोल पाते आप, क्योंकि हमें पता है कि यार है ही मैथ्स ऐसी, तो क्यों आप chemistry को, क्योंकि क्योंकि हमें लगता है कि chemistry बहुत आसान है, हम कर लेंगे, आसान है। अगर आपने एक बार अच्छे से पढ़ी होगी तो सीरियस नोट पे कह रहा हूँ, देखो ये बातें मैं तीन साल से कह रहा हूँ इस प्लेटफॉर्म पे, जब से मैं यहाँ हूँ, और सालों से तो मैं बता ही रहा हूँ ऑफलाइन में, तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जब से हूँ तब से ये बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ बच्चों को कि भैया हमेशा चीज़ों को प्रॉपर तरीके से सीखे। सर क्या मैं इस समय मैकेनिज्म छोड़ दूँ? छोड़ दीजिए भाई, ये कोई फर्क नहीं पड़ता। पर मैं ईमानदारी से कहूँगा, जब सीख रहे थे तब आपको मैकेनिज्म बेस ही सीखना था और पूरा डेप्थ में सीखना, ताकि क्या होता है ना, उससे अप्रोच बनती है। टफ पड़ता है, एडवांस के लिए पढ़ लेंगे। एक बात बता दूं, तेरे को भूख लगी है, मैं तेरे को खाना देता हूँ, तूने मतलब तेरे को चार रोटी की भूख है, तूने तीन रोटी खा ली, दो रोटी खा ली या चार रोटी खा ली, फिर मैं तेरे से कहूँ देख बेटा ये मिठाई आई है, ये आया है, वो आया है, अब चार रोटी और खा ले क्योंकि अब तो भूख लगी थी, खाएगा क्या? कभी नहीं। एक बार आपने बच्चे के दिमाग में जो भर दिया कि ये रिएक्शन ऐसे होती है, अब वो बच्चा तो होती है, ये बैठा लेगा दिमाग के अंदर, या वो मतलब होता ना कि एक आप समझ रहे हो, मैकेनिस्टिक अप्रोच शुरुआती दौर में काफी टफ हो सकती है, समझ में कम आता है जिस दिन समझना चालू हुआ, क्योंकि ये तो हर बार होगा ना, जब आप मैथ का कोई टॉपिक पढ़ रहे थे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, डिफरेंशियल इक्वेशन, कोई भी आप टॉपिक लीजिए, पढ़ते वक्त वो टॉपिक आपको बहुत टफ लगा होगा, बहुत टफ लगा होगा, यार ये क्या है यार। लेकिन जब आप एक बार समझ गए, अगले टॉपिक पे मूव किए, तो आपको पिछला टॉपिक बहुत आसान लगा होगा। आसान नहीं तो कम से कम मॉडरेट लगा होगा, हाँ धीरे। और दूसरे टॉपिक पे मूव किया तो जो फर्स्ट वाला था वो तो बहुत अच्छा लगा होगा कि हाँ यार समझ में आ रहा है। ये रूल है, ये रूल है, आप इसको मान लें तो बढ़िया है। हम उस इंस्टेंटेनियस खुशी के लिए एक लॉन्ग टाइम का दुख पाल लेते हैं कि यार मैकेनिज्म टफ है। एक बार समझे, अच्छे से समझे। कोई आपको कहता भी पाया जाए ना कि मैकेनिज्म तो नहीं करनी, ठीक है सर, बहस नहीं करेंगे, बहस कभी ना करें, ठीक है साहब, ठीक है। तो आपको इन चीजों का ध्यान रखना है कि अपन एक एक चीज को बहुत अच्छे से अच्छे से, क्योंकि ये पार्ट जिसने बहुत अच्छे से किया ना, कहीं ना कहीं उसका 80% ऑफ योर प्रिपरेशन यही कंटेन करता है। कोई आपसे कहता है, क्योंकि ऑनलाइन वालों की एक सबसे बड़ी समस्या है, उनको लगता है 80% तो PYQ है, 20% ये है, गलत है। ये आएगा तो ये अच्छे से कर लोगे, ये करके ये सोचोगे तो कभी कुछ नहीं होगा। ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन क्रिएट भी किया जाता है और बच्चों में हो भी जाता है। भैया ये कर लो PYQ हो गया, नहीं हुआ। PYQ करने का मजा अब है। goc टॉपिक आया है आज आपके लिए, तो goc को पहले रिवाइज करें सर, बिफोर है ना, या प्री रिक्विजिट बोल लो या बिफोर बोल लो। सर goc से पहले क्या करूं? फॉर goc, goc से पहले आप एक काम करें, पहले इसको कंप्लीट रिवाइज करें। ईमानदारी से बता रहा हूं आपको मैं, कंप्लीट रिवाइज, आप इसको पूरा पूरा रिवाइज करें अच्छे से, पूरा एक बार पढ़ें, सारा काम कर लें। रिवाइज करने के बाद इसके होमवर्क कंप्लीट कर लें। तो किया हुआ पहले एक बार जो क्वेश्चन नहीं हुए थे, रॉन्ग एंड अनअटेम्प्टेड, जो क्वेश्चन गलत हुए वो प्लस अनअटेम्प्टेड। देखो ये बात बता रहा हूं, देखो ये बात मेरी नहीं है, बातें मैं वो बता रहा हूं जो मैंने इतने सालों से टॉपर्स में भी देखी है, एक एवरेज बच्चे जो रैंक लाते हैं उनके अंदर देखी है, कैसे अपने आप को इंप्रूव किया जाता है। दैट इज द पार्ट. पहले ये करना, फिर ये करना। अब आप डीपीपी करना चाहें, समय है तो कर लीजिएगा। यही चैलेंजेस के ऊपर जो आप कर रहे हैं ये काम करें।
सर आपका लेक्चर, अब देखो ये हुआ बिफोर, अब आते हैं इस वाले पार्ट पे। सर आपका लेक्चर कितने घंटे का होगा? मेरा लेक्चर दो से चार घंटे के बीच में कुछ भी हो सकता है। मोस्टली मैं दो घंटे का रखूंगा, क्योंकि क्या है ना, चार घंटे तीन घंटे देने का फायदा नहीं है, देख के डर लगेगा। इससे अच्छा आप टू एक्स पे देखिए, बढ़िया आराम से जो क्वेश्चन आपसे, अच्छा सर कोई क्वेश्चन मुझसे हो गया तो भी देखना जरूरी है क्या? देख लेना, कहीं ना कहीं हर क्वेश्चन में कुछ चीजें ऐड करूंगा, ये होता तो ये होता, इसमें ऐसे पूछ सकता है, क्योंकि कई बार उन्हीं सवालों से आप सीखते हैं। यार मैं बेसिक सिस्टम का सवाल कर रहा हूं, मेरे से इतना समझ आ गया, मोस्ट ये इसमें आ गया, आंसर तो आ गया। इसमें अगर इन दोनों में पूछ लिया जिसमें आप फंस रहे थे, जिसमें आप आंसर तो ले आए पर परफेक्शन के साथ नहीं लाए, वहां आप खुद फंस जाएंगे, वहां आप खुद फंस जाएंगे। मैं आपसे बात दिल से बोल रहा हूं, आप क्रैक करने में फंस जाएंगे, यार नहीं हो रहा है। तो उस चीज को मिटाएं, कहीं ना कहीं जो गैप्स है ना बीच बीच में, यार ये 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 अपने आप इरेज होंगे, तमीज से काम करेंगे। अब हवाबाजी में किया तो आपकी इच्छा है, तो चार घंटे का भी जाएगा, वो डिपेंड कर, अब मान लो रिएक्शन वाला पार्ट आ गया, वहां थोड़ा थोड़ा कोशिश करूंगा। हाँ इतना मैं बोल सकता हूं कि मैं आपको अस्सी से सौ क्वेश्चन करवाऊंगा, हंड्रेड टू अब ये एटी टू हंड्रेड क्वेश्चन कराने की कोशिश करूंगा। सर मुझे एडवांस लेवल पे और करना है तो आप या तो वरुण कर लीजिएगा लास्ट ईयर का, नहीं तो वरुण अफोर्ड नहीं कर सकता, then you can go with the JEE Challengers है। हाँ इस पे मैंने लास्ट ईयर goc के दो सेशन लिए तगड़े तगड़े, एक लाइव था एक रिकॉर्डेड था, आप जाके देखना। और तो और एक हेल्प मैं आप लोग सीरियसली बोल रहा हूँ, एडवांस सेशन JEE Challengers के ऊपर मैंने लास्ट ईयर काफी अच्छे एडवांस के सेशंस लिए हैं, लिए हैं बेटा, लिए हैं, ईमानदारी से लिए। तो मैं आपसे सीरियसली कह रहा हूं कि आप ये काम करें, आप ईमानदारी से कह रहा हूं, आप ये काम करें, आपको मजा आ जाएगा सीरियसली। और ऐसा नहीं, जब मैं अगली क्लास में आइसोमेरिज्म लूंगा तो आइसोमेरिज्म तो लूंगा ही, goc के कुछ कुछ क्वेश्चन मैं हर लेक्चर में लाया करूंगा, ऐसा हाँ साथ नहीं छूटेंगे। जैसे आइसोमेरिज्म में तो हर लेक्चर में आएगा आने वाले अगले से, समझ रहे मैं क्या बोल रहा हूं कि पिछला ये नहीं कि अब हम कर हेलो अल्केन रहे और goc छूट गया ना, सब हर टाइप के क्वेश्चन, परेशान मत होना। सर आपके इस सीरीज में किस किस के क्वेश्चन होंगे? jee mains, JEE advance, NSEC, कुछ और क्वेश्चन सब होंगे इसमें। अच्छा हमें आप बस इतना सा कर, तमीज से क्वेश्चन टाइमर के साथ ध्यान रखना। ये पहला हो गया, ये होगा दूसरी, ध्यान रखने वाली बातें हैं ना।
Attempt the question, ये सब बातें इसलिए बता रहा हूँ, हर क्लास में नहीं बताऊंगा मैं। Attempt the questions with a timer, timer के साथ ही क्वेश्चन करें। ऐसा होना चाहिए कि आप सारे क्वेश्चन टाइमर के साथ कर रहे हैं। सर मतलब अगर 100 क्वेश्चन कर रहे हैं, 2 से 3 मिनट का मार्जिन लेके चलें, मतलब आपको भी 3-4 घंटे लगेंगे। और शानदार रिवीजन है, पूरा चैप्टर खत्म हो रहा है तो और क्या रिवीजन के लिए, समझ रहे हैं। आप चाहे तो 2 दिन में भी कर सकते हैं, सर एक दिन में कोई बात नहीं। आप 40 क्वेश्चन ले लें, आप 3 पार्ट में कर लें, 35 35 35 क्वेश्चन कर लें, आप जितने क्वेश्चन। सर आप मुझे क्वेश्चंस लेंगे ना, आप तो यहाँ पे करवा रहे हैं ना, आपको मैं इसीलिए विद रॉ फाइल, तो मतलब ये रॉ फाइल क्या है, मैं आपको पहले ही एक ब्लैंक वाली फाइल अपलोड करवाऊंगा। तो ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन में अभी जैसे यहां तो कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, आप लोगों को इसकी एक पूरी पीडीएफ दूंगा, रॉ फाइल, कुछ लिखा नहीं, आप तो वो डाउनलोड करेंगे, टाइमर लगाएंगे, अपना काम चालू करेंगे, सॉल्व करेंगे, बात खत्म। सर मैंने ये क्वेश्चन पहले देखा हुआ, मुझे आंसर याद है, तो आपसे बड़ा गधा कोई नहीं है। याद है सर, रीअटेम्प्ट करें, मैंने क्या सोचा था। कई बार हम सवाल तो कर लेते हैं, हमारा थॉट प्रोसेस सही नहीं होता तो, लेकिन हमारा डिस्कस भी हो चुका है क्लास में। मैं क्या कह रहा हूं आपको, हर क्वेश्चन में कुछ न कुछ सिखाने की कोशिश करूंगा। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो आपकी इच्छा, मतलब वॉट एवर यू वांट, मैं एकदम फ्री है मेरी तरफ से, आप सर ये फ्री है आप मेरी तरफ से, दिल से कह रहा हूं, साथ लग गए तो फोड़ दोगे, वरना सीरियसली। तो attempt the questions with the timer and attempt with the raw file, then check ये पूरा का पूरा, then check video and some different, मतलब सर ये क्या है, सम डिफरेंट थिंग्स, इसका मतलब ये है आप वीडियो चेक करें, टू एक्स पे देखें आराम से। मैंने पहले लाइव सेशन की बात की थी, पर लाइव में शायद इतने कवर नहीं हो पाते, इसलिए उन्होंने कहा कि सर आप रिकॉर्डेड ले लो, मच बेटर है। तो पहले मैंने कहा ये ये रॉ फाइल दूंगा बच्चों को, बोले सर कोई दिक्कत नहीं, तो रॉ फाइल दीजिए, कॉल कीजिए, टाइमर के साथ कीजिए। इस टाइमर के साथ करने के दो फायदे हैं, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। कैसे सर? आप एग्जाम में बहुत तगड़े तरीके से काम कर पाएंगे, झूठ नहीं बोल रहा हूं, कसम से, एग्जाम में आपको मजा आ जाएगा। ऐसा, हाँ सीरियसली, एग्जाम में आप लोगों को, क्योंकि आपको भी कहीं ना कहीं मैक्सिमम, अभी मैं एक एयर बैच की, टॉपर बैच की जूम मीटिंग ले रहा था, पेरेंट्स टीचर मीटिंग थी, बच्चों का कंसर्न आया कि सर यार टाइमर के साथ नहीं, मतलब जब एग्जाम में टाइमिंग आती है तो बहुत मुश्किल से हो पाता, क्योंकि उन्होंने कभी टाइमर के साथ करने की कोशिश।
आप कहीं ना कहीं अपने आप को ऐसा बिल्ड कीजिए कि आप क्वेश्चन को देखकर टाइमिंग के साथ करना चालू। आप समझिए, मैं शुरुआती 20 मिनट इस बात पर लगा रहा हूं, इस पूरे पे, मतलब कुछ तो जरूरी होगा, होगा ना यार, इसलिए कह रहा हूं। तो चेक करें कि सम डिफरेंट थिंग्स क्या होंगी, हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ अगर लगता है मेरे को तो मैं एक मतलब सौ क्वेश्चन है तो कम से कम सत्तर अस्सी क्वेश्चन में आपको कुछ कुछ चीज ऐसी बताऊंगा कि अच्छा ऐसा होगा तो मैं ऐसे भी सोच सकते हैं, समझे। चलिए, आई होप आप लोगों को मेरी बात समझ में आई। ये एक चीज, ये एक चीज, ये एक चीज, ये एक चीज, चार चीजें मैंने आपको आज बताई। पहले जनवरी अटेम्प्ट तो क्या क्या होना चाहिए, दूसरी चीज इस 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 सीरीज को चालू करने से पहले क्या क्या हमें हर चैप्टर से पहले पहले क्या क्या काम करके आना है, तीसरी चीज हर लेक्चर कितने घंटे का होगा और कितने क्वेश्चन होंगे और क्या क्या। आप समझिए, अब हर एक टॉपिक में अस्सी सौ क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ले रहे हैं और क्या चाहिए, कैसे करना है वो बता दिया। एवरीथिंग इज कवर्ड. कहीं पे एक्चुअली रिकॉर्डेड है, एक चीज और कहीं पर रिकॉर्डेड है, स्पैम मत करने लगना कि आ, ये क्वेश्चन तो और रह गया, ये क्वेश्चन तो इसमें आंसर गलत है। अरे यार कई बार हो जाता है, मैं बोल सही रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ तो हंड्रेड परसेंट मैं सही बोल रहा हूँ, लेकिन वो कई बार होता है कि रिकॉर्डेड में क्या होता है, गलती को चांस रहता है, दिमाग में चल रहा होता है कि ये तो कई आप उसमें आप समझ जाना कि हाँ मास्टर ने बोला सही है, वो टिक गलत कर दिया, ठीक है, ठीक है ना। आई होप आपको मेरी बात समझ आई होगी। चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। आपने ये क्वेश्चन कर लिया होगा क्योंकि मैंने रॉ पहले दे दिया है। Among the following the most basic, देखो एक चीज और बता दूं, एक मैं आपको हर लेक्चर में ये जरूर बताऊंगा कि maximum question of this chapters कहां से आ रहे हैं। goc के maximum 90% of the questions contains 90% of the is the acid and base. Seriously बता रहा हूं, एसिडिक स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ, इनकी एप्लीकेशन, इसके ऊपर 90% goc के सवाल आते हैं, चाहे वो jee mains हो चाहे वो jee advanced. jee mains advance दोनों की बात करूं तो मैक्सिमम क्वेश्चंस goc से एसिड बेस से ही आते हैं, एसिड बेस से ही मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना। तो मोस्ट बेसिक सर क्या देखते हो आप बेसिक स्ट्रेंथ के लिए? ये जो बातें कर रहा हूं ना, आंसर तो एक सेकंड लगता बेटा ये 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 आंसर है। अरे नहीं नहीं नहीं, इस सवाल में दो चीजें कवर की गई है। क्या क्या सर? एक तो पहले मोस्ट बेसिक लिया गया है, भैया क्या करना है इसमें है ना आ, कि आ, हमें इसमें बेसिक स्ट्रेंथ भी बतानी है और आईयूपीएसी कॉमन नेमिंग भी कवर करनी है। दो चीजें एक साथ पूछ ली जाती है इस बहाने से। मोस्ट बेसिक, आपको मैं ये बताऊं क्या कि कौन से साल का क्वेश्चन है, ये क्या है, सोचता हूँ, चलो अभी मैं वो वो पीडीएफ भी ऐड कर दूं। मोस्ट बेसिक एनिलीन, P H N H two, ठीक है। Benzyl amine, benzyl benzyl benzo, P H C S two N. Para nitro aniline, para पे नाइट्रो, ये भी कॉमन नेमिंग है, पैरा पे नाइट्रो एनिलीन। और ये एसिटल क्या है, एसिड मतलब दो कार्बन, एनिलीन, तो एनिलीन मतलब होता है P H N H two, और इसका acid C S three N H, acid group ये होता है, एसिटाइल ग्रुप होता है, ये ये लगाया गया एनिलीन, ये बन गया एसिटाइल। और ये सबसे बड़ी बात, ये अमाइड है। अब आपसे अगर मैं, अच्छा अब आप यहाँ पर मैक्सिमम बच्चे पता है क्या गलती करोगे आप लोग, आप लोग यहाँ आंसर निकालोगे, मोस्ट ये आंसर है ना, ऑर्डर निकाले, ऑर्डर निकाले, चलो अब बोल दिया, अब पॉज करके वीडियो ऑर्डर निकालो, कितना सही हो जाए, कल को ऑर्डर में ही गलती आपसे हो गई तो, चलिए है ना, इन चारों की बात करें तो मोस्ट बेसिक के लिए सबसे पहले देखते हैं अवेलेबिलिटी, लोकलाइज है या डीलोकलाइज है। लोकलाइज है तो बहुत शानदार है, अवेलेबल है। डीलोकलाइज मतलब रेजोनेंस कर रहा है तो अवेलेबल नहीं है, तो ये लोन पेयर डीलोकलाइज है, रेजोनेंस कर रहा है, लोकलाइज है, डीलोकलाइज है, डीलोकलाइज, ये लिया। और अगर अब मैं आप, आपसे बात करूं तो सबसे बढ़िया हो गया बी। देखो आंसर तो सबका आ गया, लो बॉम्बे, चलो आगे चलते हैं। नहीं, ऑर्डर निकालेंगे, ऑर्डर निकालते वक्त कहीं ना कहीं पूरा टॉपिक रिवाइज हो जाएगा। अरे भाई साहब अब हमें ये भी चेक करना रहा इन तीनों में, तो इससे एक बात निकल के सामने आई, मैं एक बात हमेशा बोलता हूं कि अमाइड को कभी बेस नहीं मानते, क्योंकि इसका लोन पेयर ऑक्सीजन पे डिस्पर्स होता है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस ऑक्सीजन पे कर रहा है। तो मैं क्या बोल रहा हूं, तो ये अभी इसमें मैंने कई बार देखा है, लोग ट्रिक बत ट्रिक, कई सारे बच्चे इसमें ट्रिक बता रहे होते हैं मेरे को, तो उसमें सब मेरी ट्रिक है, मैं इसको याद करने का तरीका बेसिक। अरे भाई क्या ट्रिक विक सोचते रहते हो, बैठ के सोचो ना। लोन पेयर ऑक्सीजन पे डिस्पर्स है, कोई काम का नहीं, क्योंकि ऑक्सीजन वापस लोन पेयर कम देगा, खींच लेगा अपनी तरफ। तो सबसे वाहियात हो गया डी, सबसे अच्छा हो गया बी। अब ए और सी में सर कौन अच्छा होगा? ए वाले में रेजोनेंस हो रहा है, सी वाले में रेजोनेंस हो रहा है, लेकिन ये NO2 group जो है वो पैरा पे लगा हुआ है, वो माइनस आर कर रहा होगा, माइनस एम कर रहा होगा, इलेक्ट्रॉन खींच रहा होगा, उसके इलेक्ट्रॉन खींचने के कारण ये लोन पेयर डीलोकलाइज हो जाएगा और ज्यादा डीलोकलाइज हो जाएगा, खींच लेगा तो अवेलेबिलिटी और कम हो जाएगी। तो सबसे बढ़िया हो गया बी, के बाद आएगा आपका ए, कम से कम अवेलेबल तो है, सी डी ए डी डी।
B A C D B A. I hope आपको मेरी बात समझ में आई। बहुत टफ है क्या? बहुत टफ है ना, आराम से सोचो। That is order for. आप समझिए एक क्वेश्चन को मैंने अभी यहाँ पे तीन चार पाँच मिनट लगा दिया, क्योंकि आप समझिए बात को, आंसर लाना केवल एक टास्क नहीं है कि आंसर आया और आंसर में मजा आ गया बस आंसर आ गया ना, परफेक्शन लाना जरूरी। डी सबसे लास्ट में क्यों? कि अमाइड है। ठीक है, आप दिल से बोल रहा हूँ, इस सेशन के बाद आप खुद बोलोगे यार इसमें बहुत कुछ सीखने को मिला और कॉन्फिडेंस बहुत गेन हुआ कि हाँ अब मैं सोच भी सकता हूँ। हाँ? करिएगा। Number of and type of bonds, अच्छा काउंटिंग भी बतानी है और सिग्मा पाई बताना है एक तरह से। Bonds between two carbon atoms in calcium carbide. Calcium carbide क्या होवे है? C two C S C two होता है माइनस टाइप ऑफ एक बना दिया। तो क्या ट्रायंगल में होता है? नहीं यार, मैं ट्रायंगल में नहीं बोल रहा हूँ, मतलब समझ रहे भावना को, ठीक है। सिग्मा एंड पाई बतानी है। सिंपल सी बात है कि ये सब तो ये तो आयनिक बॉन्ड्स है, एक सिग्मा है और दो पाई है। तो क्यों आपने ऊपर वाले को सिग्मा क्यों माना? अरे कोई भी सिग्मा हो सकता है, एक सिग्मा और दो पाई, एक sigma. Calcutta will be the correct answer. एक काम करता हूँ, इसमें ईयर भी ऐड कर लेता हूँ, ये कौन से ईयर का क्या है, ताकि आपने तो आपको जो रो फाइल मिली होगी उसमें ईयर था नहीं, तो आपको पता नहीं है कौन से साल का कौन सा क्वेश्चन है। यहाँ मैं आपको बताता चलता हूँ कि कौन से साल का कौन सा क्वेश्चन है, समझे? आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा, आराम से सॉल्व भी कर लिया होगा। देखो मैं आपको ईयर दिखाता हूँ, जो अपन ने पहला सवाल किया मोस्ट बेसिक वाला, वो ए आई ट्रिपल ई दो हज़ार पाँच का क्वेश्चन, बहुत पहले का। तो क्या ये आना चाहिए भाई? कल को यही आजकल यही कर क्या रहा है, पुराना ही सवालों को मॉडिफाई कर करके पूछ रहा है, और कहाँ से पूछेगा? लिया आपने जो कैल्शियम, ये भी दो हज़ार पाँच का क्वेश्चन है। आगे चलते हैं। Due to the presence of an unpaired electron, एक अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो फ्री रेडिकल्स क्या हो जाते हैं? जैसे सी एस थ्री डॉट, इस डॉट के प्रेजेंस होने से क्या होता है? मैंने कहा था ये हाईली अनस्टेबल है, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर है, तो ये चाहता है भाई मुझसे इलेक्ट्रॉन ले लो या दे दो, जो करना है करो, पर मेरा पैरामैग्नेटिक बिहेवियर खत्म कर दो। फ्री रेडिकल क्या होते हैं? अरे यार ये तो ऑप्शन भी नहीं है, ये तो, तो ऑप्शन नहीं। फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं? अनपेड वाले। तो इसकी वजह से, अनपेड की वजह से होता क्या है, ये बहुत जल्दी रिएक्ट करता है। मैंने आपको एक बात और बताई थी, इसकी रिएक्शन करने में, रेडिकल्स को रिएक्ट करने में कितनी एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए, याद है? आंसर इज मतलब रेडिकल्स को रिएक्ट करने के लिए किसी, आपने कभी ग्राफ बनाए होंगे, ग्राफ ऐसे बनाए होंगे, ये एनर्जी चाहिए दौड़ने के लिए, रेडिकल्स में ग्राफ ऐसे नहीं, मतलब सीधा नीचे की तरफ जाता है, मतलब हमें रिएक्ट करने के लिए एनर्जी की जरूरत नहीं है, जीरो एक्टिवेशन एनर्जी, तो हाईली रिएक्टिव स्पीसीज है। केमिकली इनएक्टिव, इनएक्टिव क्यों? हाईली रिएक्टिव है उल्टा, केमिकली रिएक्टिव, यस, तो D will be the correct answer. Sir मुझे तो आंसर याद था सर ये, और तूने कभी समझा, तूने इस क्वेश्चन में एक नई बात सीखी कि एक्टिवेशन एनर्जी कितनी चाहिए, क्योंकि 2010 jee advanced में डायरेक्ट डाटाबेस सवाल, डायरेक्ट चेक कर लेना, 2010 का पेपर जेई की ऑफिशियल साइट पर जाकर चेक कर लेना, कुछ सीसी बोर्ड एनर्जी कुछ ना कुछ पूछी थी, चेक कर लेना। कह रहा हूँ ना आपको, क्या पता यहीं से सवाल उठ जाए, आप समझिए बातों को। लोएस्ट, अब इसमें देखो क्या क्या है, एसिड, कई सारे बच्चे एसिडिक स्ट्रेंथ निकालते हैं और आंसर कर देते हैं, गलती करने का चांस। लोएस्ट पीके, हमें पता है कि PK is inversely proportional to acidic strength. कोई भी क्लास में ये करता हुआ ना पाया जाए, एसिड का उल्टा बेस, उसका सीधा वो, उसका उल्टा ये, ये बढ़ेगा तो वो कम हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा वैसा। भाई देखो सिंपल, देखो पीके एसिडिक स्ट्रेंथ का उल्टा क्यों होता है, क्योंकि एसिडिक स्ट्रेंथ का मेजरमेंट होता है के, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के, A, A for acidic strength, K equilibrium constant K, K की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी उतना रिएक्शन आगे जाएगी, तो ज्यादा मिलेगा तो एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। PK is a minus log of K. What is a PK? कई बार आपको अभी तक ऐसा सवाल आया नहीं है, पर पीसी और ओसी मिक्स करके एक सवाल पूछा जा सकता है कि आपसे एक इक्विलिब्रियम क्वेश्चन दे दे, वहां के की वैल्यू निकलवा ले, आपसे पीके पूछ ले, तो के की वैल्यू पता लग गई, तो लॉग के साथ रखेंगे तो माइनस में है, इस वजह से पीके और के उल्टे हो गए, के बढ़ेगा तो पीके कम होता जाएगा, इसीलिए हम बोलते हैं कि एसिडिक स्ट्रेंथ का अपोजिट क्यों बोलते हैं ये बता दिया। अब लोएस्ट पीके, लोएस्ट पीके का मतलब क्या हुआ? The meaning of lowest pK is the highest acidic strength. ठीक है, हमें हाईएस्ट एसिडिक स्ट्रेंथ निकालनी है, निकाल लेते हैं। क्या करते हैं सर उसके लिए एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए? सबसे पहले कौन, always make, always, all any time make conjugate base. उका हो है master, negative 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 negative. अब देख लो उनसे जुड़े हुए ग्रुप का, ये अल्काइल ग्रुप से इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, ठूस रहे हैं, बहुत बेकार, ये और ज्यादा है और बेकार, हाँ मजा आ गया, कुछ नहीं, हमें इसको देना थोड़ी है, क्या हमें नेगेटिव इलेक्ट्रॉन देने हैं? और तो चलिए मतलब जो ऑलरेडी एक्सेस में इलेक्ट्रॉन है पूरा का पूरा, हमें इसका चार्ज कम करना है, चार्ज को बढ़ाना नहीं है। चार्ज कम करने का तरीका कैसे, जैसे इलेक्ट्रॉन ले लो, स्टेबलाइज कर दो, तो ये इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं हाईली अनस्टेबल, ये यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, सबसे बढ़िया हो गया कैलकाटा, तो C will be the correct answer. दो पांच क्वेश्चन है। और ऑर्डर की बात करूं तो सबसे बढ़िया होगा सी, फिर होगा डी, फिर होगा ए, फिर होगा बी। हाँ सर ऑर्डर भी निकाल सकते हैं। मैं कह रहा हूँ ना आपको, क्या पता कल को जेई में यही ऑर्डर का सवाल आ जाए। अगर आपने पहले से किया होगा तो कहीं ना कहीं आपके अंदर की आत्मा नहीं बोलती कि आपको कितना फायदा होगा, समझे? चलिए, तो इंक्रीजिंग रेडिकल, अच्छा फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी, यहाँ पे एक पॉइंट बोलना चाहूंगा। कई सारे हेलो स्टेबिलिटी, रेडिकल की stability dot is same as plus, it may और मे नॉट, कभी भी डॉट और प्लस की स्टेबिलिटी सेम नहीं हो सकता, हो सेम आ जाए, हो सकता है सेम ना आए। क्यों सर ऐसी बात आप बोल क्यों रहे हो? क्योंकि रेडिकल्स की एक शर्त है, रेडिकल्स की दो शर्तें हैं, कैटायंस की एक ही शर्त है, भाई मैं खाली हूं मुझे इलेक्ट्रॉन दे दो, बात खत्म। तो cations are stabilise only by electron donating group, जो इलेक्ट्रॉन देने वाले होंगे वो उसको स्टेबलाइज कर देंगे। और रेडिकल की बात करें तो रेडिकल तो बोल रहा है साले मोहल्ले वाले गालियां दे रहे हैं, तुम साले पैरामैग्नेटिक हो, तुम साले, याद है मैंने ऐसी बात बोली थी, तुम साले पैरामैग्नेटिक हो, तुम साले गधे हो, तुम साले अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हो, तुम्हें मोहल्ले में अच्छी नजरों से नहीं दिखा जाता। तो ये बोल रहा है प्लीज मुझे अच्छा कर दो। अच्छा कैसे करें? तो पैरामैग्नेटिक को हम डायमैग्नेटिक बना दे तो मजा आ जाएगा। अब डायमैग्नेटिक कैसे बना सकते हैं? या तो इलेक्ट्रॉन लेके, तो ना पप्पी भैया है, या तो देख के बताएं कि लेके बताएं, वो वाली बात है कि इसको आप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग से भी स्टेबलाइज कर सकते हैं, तो आप इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग से, और बॉस्टर ये क्या बात हुई। इसीलिए रेडिकल से इलेक्ट्रॉन लोगे एक इलेक्ट्रॉन तब भी वो पैरा बन जाए, डाई बन जाएगा, दोगे एक इलेक्ट्रॉन तो वो पेड़ हो जाएगा, तो वो फिर से डाई बन जाएगा। तो अब इलेक्ट्रॉन दे या लें, दोनों केस में वो डायमैग्नेटिक बन जा रहा है। इस वजह से अब तक ये बातें बोलते हुए देखी नहीं मैंने, अब तो भगवान हो ही जाएगा। ये देखिए, ये मजा आया, समझ में आया कुछ? अच्छा, इसीलिए यहां तो आप आंसर ले आएंगे, इसमें क्या था, इसकी जरूरत ही नहीं है। मैंने क्या बोला, चलो क्वेश्चन पूछ लिया C F three dot C L three dot, और क्या आपके कोर्स में नहीं है क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म आपके कोर्स में नहीं है? पूछ लिया उसे, नहीं नहीं ये तो पता नहीं था। इन दोनों की बात करें तो रेडिकल की स्टेबिलिटी देखिए। कई सारे बच्चे बोलते हैं सर इसमें तो क्या सी एल अच्छा होगा बिकॉज ये साइज, ऐसा फालतू बात है। ये अच्छा क्यों है, ये मच बेटर है, क्यों? क्योंकि यहां पर आपने नाम सुना होगा, मैंने क्लास में बोला भी है, पुश पुल इफेक्ट। क्यों सर? सीएल इलेक्ट्रॉन दे भी सकता है, सीएल इलेक्ट्रॉन ले भी सकता है। लेगा कैसे? पी पाई डी पाई, इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है सीएल के पास, तो ये अपना इसका एक सिंगल इलेक्ट्रॉन इसके वैकेंट डी में ले लेगा तो भी ये डायमैग्नेटिक बन जाएगा पैरा से, और इलेक्ट्रॉन अपना लोन पेयर इसको इलेक्ट्रॉन दे भी देगा एक सिंगल इलेक्ट्रॉन, तो भी ये डायमैग्नेटिक। तो सीएल दोनों काम कर सकता है, एफ केवल एक काम कर सकता है। आई एग्री कि फ्लोरीन का प्लस आर अच्छा होगा क्लोरीन से, तो एक बात और नहीं निकल के आई, क्यों सर? फ्लोरीन की साइज छोटी है, अच्छी बॉन्डिंग करेगा, two P two P bonding, इसीलिए फ्लोरीन एक अच्छे से लोन पेयर देगा, क्लोरीन थोड़ा कम देगा, लेकिन वहां पे दोनों फायदे हो रहे हैं, चाहे दे या चाहे दे, दोनों केस में स्टेबलाइज हो रहा है, इसलिए सी सी एल थ्री स्टेबल है। ओ भाई साहब, हम दोनों प्लस, केवल अगर आप प्लस की कैटायन की स्टेबल, अगर आप एक काम करो प्लस लगा दो, C F three plus C C L three plus, पता कौन जीतेगा? C F three plus. F जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा, टू पी का है, कम इलेक्ट्रॉन, कम साइज का, छोटी साइज का आराम से इलेक्ट्रॉन देगा। आगे ऑर्डर उल्टा आगे, ये दोनों सेम नहीं हुआ ना, जा रहा था आपको आराम से समझे, मजा भी आएगा आपको, बहुत अच्छे से मजा आएगा। देखिएगा क्या रेजोनेंस हो रहा है, नहीं नहीं, ओनली अल्फा एच है, नो अल्फा एच, दो बार रेजोनेंस है, टू टाइम रेजोनेंस है, फिर थ्री टाइम्स रेजोनेंस है। कौन जीतेगा? एकदम इसका अपोजिट ऑर्डर होना चाहिए था, ये सबसे स्टेबल, फिर ये, फिर ये, फिर ये। देख लो सबसे बढ़िया, सबसे आगे थ्री वाला कहाँ है, ये रहा, दो वाला, फिर नो अल्फा एच, फिर D will be the correct answer. I hope आपको मेरी बात ये लिया A B C D order बताना है, कह रहा हूं ना। देखो अभी सेम सवाल आपने ये वाला, ये वाला, ये दोनों आपने ऑर्डर में किए थे, अभी हमने किया, इसलिए कह रहा हूं ना। अब सोचिए अगर हमने PYQ तो अच्छे से किए तो बाकी सब आप अच्छे से कर सकते हैं। ये देखो ये रहा वो, देखिए ये तो दोनों पूछे हुए आपके, देखो ये रहा M E two C H, ये दोनों कह रहा हूं ना, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं मिक्स करके सवाल आ ही सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये लिया, सर ने क्या सिखाया एसिडिक स्ट्रेंथ में, सर ने क्या सिखाया भैया कॉन्जुगेट बेस बना लो, ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है अनस्टेबल, ज्यादा प्लस आई, तो अल्फा एच देख रहे हो, अल्फा एच क्यों देखूंगा भाई, ये हाईली अनस्टेबल। ओ भाई मजा ही आ गया, तगड़ा खींच रहा है। थ्री एफ तो थ्री माइनस आई सबसे तगड़ा वाला, पास में भी है और मजा आ गया। विड्रॉइंग ग्रुप ओ एम ई पीछे का माइनस आई, तो ये तो प्लस आर करता है ना भाई, प्लस आर देखो मैं कह रहा हूं ना फंडे नहीं, सॉरी तो प्लस आर करता है सबसे पीछे।
देखो देखो आराम से देखो, देखो मगर ये देखो, ये लिया, ये रेजोनेंस नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे कोई पी पाई अवेलेबल नहीं है। क्या यहाँ पे कोई पी ऑर्बिटल मौजूद, देखो बात समझो, पी से ही सीखना है। तो यहाँ पे ये मत करना लोन पेयर सिंगल सिंगल, बहुत लात खाओगे। तो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं दे पाएगा क्योंकि ये अगर लोन पेयर देगा तो कहाँ देगा, यहाँ कोई पी ऑर्बिटल मौजूद नहीं है, इसलिए यहाँ पे रेजोनेंस नाम की चीज हो ही नहीं रही है। तो रेजोनेंस इफेक्ट कहाँ से आएगा, रेजोनेंस ही नहीं है तो इफेक्ट कहाँ से आएगा। ठीक है सर, क्या बचा, हाइपर ये करता नहीं, इंडक्टिव बचा। O M E O R will show the minus I effect, it will withdraw the electron, so the stabilize the negative charge. ओए होए, लेकिन ये ज्यादा स्टेबलाइज करेगा तो इसका तीन तीन विड्रॉइंग है, यहाँ केवल एक विड्रॉइंग है, तीन विड्रॉइंग है, नंबर ज्यादा आता है। फैक्टर ऑर्डर, तो सबसे ज्यादा स्टेबलाइज हो गया सी, फिर हो गया डी, डी नहीं B, D, C B A D is a correct answer. So Bombay will be the correct answer, Bombay will be the. अब समझ रहे हैं, सारे सवाल करवा रहा हूँ इसी सीक्वेंस में, है ना, और अच्छे से करें। अब ऊपर को देखते हो, टीवी वहां है मेरी, तो मुझे लगता है मैं वहां बोल रहा हूँ, आवाज बराबर आ रही है। कहीं पर आवाज कट जाती है ना, कई बार क्या होता है ना, आप माइक ऑन करके भूल गए। ओहो, ये सवाल आपके इस साल भी किसी न किसी के सेट में आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। Strongest base in aqueous solution, पानी के अंदर, पानी में इन सबको पढ़ने से पहले दो केस आते हैं, सीधे से रिवाइज कर लेता हूं। मिथाइल का केस, इथाइल का केस, मतलब sir R N H two, R two N H, R three N, methyl amine, dimethyl amine, trimethyl amine, ethyl amine, diethyl amine, triethyl amine, समझ गए? तो अब एमी के केस में अलग और इथी के केस में अलग ऑर्डर जो आता है वो आता है, एमी के केस में आता है, याद होगा टू सबसे आगे, अब बचा वन थ्री और थ्री वन, तो वन थ्री छोटा नंबर छोटे के साथ, बड़ा नंबर बड़े के साथ, बड़ा ग्रुप बड़ा नंबर, छोटा ग्रुप छोटा नंबर, ऐसे याद कराया था। एमी two one three two three one, ठीक है। तो टू सबसे आगे क्यों आता है सर, क्यों आता है, टू का रीजन क्या था? JEE Advanced में इस पे भी सवाल आ गया, कह रहा हूं ना, हर छोटी छोटी चीजें जो सीख गया ना वो जीत जाएगा। टू सबसे आगे क्यों, टू वाले में दो फैक्टर है। अब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो एनसीईआरटी अमाइन चैप्टर में लिखा हुआ है ये बात कि अब पानी के अंदर दो फैक्टर काम करते हैं, एक काम करता है इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर दूसरा काम करता है steric factor, sorry electronic factor, दूसरा होता है सोल्वेशन फैक्टर, हिंड्रेंस भी है ही। इलेक्ट्रॉनिक फैक्टर क्या होता है? प्लस आई, जितने आर होंगे वो सब दे रहे होंगे इलेक्ट्रॉन, सब इलेक्ट्रॉन दे रहे होंगे तो ये डेंसिटी बढ़ रही होगी, तो डेंसिटी बढ़ गई तो अच्छा बेस हो गया। तो इन द, अगर पानी नहीं होता तो केवल ये होता। पानी होने से क्या हुआ, अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग नाम की चीज भी हो जाएगी, सॉल्वेशन फैक्टर भी आ जाएगा। सो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट के चलते सबसे बढ़िया हो जाता है थ्री टू वन। पानी के अंदर वन टू थ्री, क्योंकि एच बॉन्डिंग बहुत ज्यादा करेगा, ज्यादा एच है, इंटरेस्ट भी कम है। क्या करें सर, इसलिए टू डिग्री को अच्छा मान लेते हैं कि भैया इसमें ठीक ठाक प्लस आई भी है, ठीक ठाक एच बॉन्डिंग भी कर रहा है। तो सबसे आगे अब वन थ्री और थ्री वन में इथाइल में पानी के अंदर इथाइल जब होगा तो इलेक्ट्रॉनिक डोमिनेट कर जाएगा इससे, एमी के केस में ये डोमिनेट करेगा इससे। इन केस ऑफ, तो आप बा-, बाकी आप पढ़ना, नोट्स में लिखवा रखा है, समझा भी रखा है, ये लिया। अब आपसे पूछा क्या है, मिथाइल वाला केस है, मिथाइल वाला, तो मिथाइल वाले केस में ऑर्डर क्या आता था, मिथाइल वाले केस में टू वन थ्री, टू वन थ्री, तो टू डिग्री है क्या, डाई मिथाइल अमीन ये रहा, तो डेली विल बी, ये तो बेकार है ये। सर ऑर्डर नहीं लिखोगे क्या, आओ ऑर्डर लिख लेते हैं। सबसे अच्छा बेस सी, फिर वन मिथाइल अमीन डी, फिर ए, फिर बी। बी सबसे लास्ट क्यों, वो डी लोकलाइज, लोन पर अवेलेबल नहीं है, डी लोकलाइज, समझ गए। C D A, I hope आप सभी को इजी क्या समझाऊं। राइट साइड एक नाइट्रो ग्रुप लगने से देखो हर क्वेश्चन के आगे मैंने ये लिख दिया है, कहीं ना कहीं आपने जितने क्वेश्चन किए सब PYQs हैं। अगली बार से इसमें ओलंपियाड भी ऐड होंगे, ओलंपियाड में बिखेर दूंगा आप सब, हाँ टेंशन मत लेना, ताकि क्या होगा ओलंपियाड खत्म, हर चीज क्या ओलंपियाड के सवाल आते हैं वो जेई से काफी हद तक रिजेंबल करते हैं। मैं तो क्लास के अंदर ही करा चुका हूँ बहुत सारा। तो ठीक है, नाइट्रो ग्रुप बेंजीन में क्या करता है, तो बेंजीन पे अगर नाइट्रो लगाया, बाकी कुछ भी लगा हो, तो ये NO2 बेंजीन के साथ क्या कर रहा होगा, माइनस आर कर रहा होगा। तो माइनस आर करने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन खींचेगा तगड़ा वाला। और सबसे बड़ी बात, ये स्ट्रॉन्गेस्ट माइनस आर करता है, है? स्ट्रॉन्गेस्ट करता है, स्ट्रॉन्गेस्ट माइनस आर, तो ये सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेगा, खींचेगा तो डेंसिटी को बहुत कम करेगा। एक्टिवेट करता है रिंग को, नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
ना ना ना, मोर बेसिक किस बना देगा? Deactivates the ring towards nucleophilic substitution, गलत बात है। उल्टा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए रिंग को एक्टिवेट कर दे। क्यों सर नहीं समझा? याद करो, अगर आपने Cl लगाया, अब याद करो अगर आपने पैरा पे NO2 लगाया तो NO2 लगाते ही रिंग रिएक्शन की रेट क्या हो जाती थी? M complex, mesomer complex. Nucleophile का अटैक नेगेटिव बनता था, नेगेटिव रिंग को और ज्यादा रेट को फास्ट कर रहा था, रिंग को एक तरह से वो एक्टिवेट कर दे रहा था फॉर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। और इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के लिए डीएक्टिवेट कर रहा है कि खींच रहा है, तो खींचने की वजह से डेंसिटी कम हो गई तो इलेक्ट्रोफाइल की अप्रोच कम हो जाएगी, वही न्यूक्लियोफाइल की अप्रोच बढ़ जाएगी। न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन देना चाहता है, ये खींच रहा है तो डेंसिटी कम हो गई तो मैं इलेक्ट्रॉन देता हूँ। D will be the correct answer. बहुत अच्छा सवाल। नेगेटिव चार्ज की, अब आप समझिए कितने वेरिएशन अब तक आ चुके हैं, आप खुद सोचिए कितने वेरिएशन अब तक आ चुके हैं एसिडिक स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ के, stability of dot, stability of, arrange the carbon ions in the stability, कुछ नहीं है, ये तीन बार प्लस आई हो रहा है। सी एल थ्री माइनस, ओ भाई साहब ये बच्चा भूल जाता है, ध्यान रखना। और ये यही रीजन था कि यहाँ पे क्लोरोफॉर्म हेलोफॉर्म रिएक्शन में बहुत जल्दी लीव करता था, क्योंकि यहाँ पे ये रेजोनेंस कर रहा है इसके साथ, का डी पाई का P pi, P pi D pi, P pi D pi, P pi D pi, तीन बार P pi, three times P pi D pi हो रहा है, इसलिए बहुत तगड़ा स्टेबलाइज होता है। रेजोनेंस माइनस आर इफेक्ट, सोचिए क्लोरीन ने अपना इफेक्ट कैसे चेंज किया। इस केस में क्लोरीन अपना माइनस आर शो कर रहा है, वही बेंजीन पे लगा दो माइनस आई कर रहा होता है, वही यहाँ यहाँ पे प्लस चार्ज कर दो, या प्लस करोगे तो प्लस आर करने लग जाएगा। तो ये डिपेंड करता है, ये सामने वाले को देखकर अपना रंग रूप चेंज कर लेता है। इसी रीजन से सबसे बढ़िया ये हो गया। थ्री टाइम्स आर, दो बार प्लस आई माइनस आर एक बार, तो सबसे अच्छा। सर इसमें ज्यादा रेजोनेंस हो रहा है, ज्यादा आर एस बनेंगे, बाहर में क्या ज्यादा। दो बार बोला कि ज्यादा भत्ता से फर्क नहीं पड़ता, ज्यादा अच्छा। चार घंटे की पढ़ाई और आठ घंटे की पढ़ाई, चार घंटे की शानदार पढ़ाई मच बेटर है आठ घंटे की घिसावट से सो रहे हैं, नींद, सबसे लाख गुना अच्छा, वो वाली बात है। तो सबसे बढ़िया हो गया C C L three minus E रहा, ये ऑप्शन है। फिर हो गया आपका एक बार रेजोनेंस, दो आएगा, सॉरी ये अच्छा ना, दो आएगा, एक mistake, Bombay will be the correct answer. ओहो, सेम ऐसा सवाल, और ये बहुत क्लासिक सवाल है। ये वो सवाल है अगर आपसे आज भी jee mains में पूछ लिया जाए तो आप गलत करेंगे, क्योंकि आपको इसका याद है इसलिए आप बच जा रहे हैं, बाकी सीरियसली आज भी गलती करेंगे। ओलंपियाड में और JEE Advanced में इसी सवाल को घुमा के न्यूक्लियोफिलिसिटी पे बात रख देते हैं, या इनकी स्टेबिलिटी पे सवाल पूछ लेंगे, या कुछ ना ऐसा घुमा लेंगे और कुछ नहीं। Correct order of increasing basicity, ठीक है, Two equivalent R S O पे minus H C triple bond है यहाँ पे, ट्रिपल बॉन्ड हर जगह ट्रिपल बॉन्ड। अब सर मेरे को समझ नहीं आ रहा, यहाँ कार्बन पे minus R minus N H two minus, N की ई एन होती है 3.0, आर का कोई टेंशन नहीं है, इस वाले कार्बन की होती है 3.25। ओ भाई साहब, इसीलिए आप पता है आप में से मैक्सिमम बच्चे पता है क्या आंसर करते हैं, मैं आपको झूठ नहीं बोल रहा हूँ, हाईली अनस्टेबल, ये फिर ये, समझ गए, ये करते हैं। क्यों पता है? इन दोनों में लोचा है। क्या सर लोचा क्या है सर? इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है इससे, हम कार्बन नाइट्रोजन करने लगते हैं। गलत है भाई, ये नेगेटिव जो है वो जल्दी इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो ये स्टेबल है, इस पे नेगेटिव काफी स्टेबल है। सबसे बढ़िया हो गया आपका आर माइनस, फिर आएगा एन एच टू माइनस। देख लो इन दोनों ऑप्शन में बच्चा गलत करके आता ही आता है, clear cut. R minus highly unstable है, सबसे जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा, आई एग्री। इन दोनों में बच्चा फंस जाता है। यहाँ 3.25 लेके बैठे हो, 3 लेके बैठे हो, इसकी ई एन कम है जल्दी इलेक्ट्रॉन देगा, ई एन ज्यादा है साइज है, खत्म हो गया। ये वो गलती है जो हर बच्चा क्लास मतलब पेपर में भी करके आता है, और ये वापस रिपीट भी हो सकता है क्वेश्चन, ठीक है। ये लिया एसिडिक स्ट्रेंथ फिनॉल। यार देखो अब आप समझिए, इस सवाल को करने के लिए कहने के कॉमन नेमिंग आनी चाहिए, तो मैं वो नहीं आती तो फिर पैरा नाइट्रोफिनॉल, ठीक है। कॉन्जुगेट बेस बनाए नेगेटिव, रेजोनेंस रेजोनेंस हर जगह रेजोनेंस सब कर रहे हैं। अब इन पे लगे हुए इफेक्ट को देख लेते हैं। ये पैरा पे ये है तो ये प्लस एच कर रहा होगा बेंजीन के ऊपर, ये बेंजीन, मैं नेगेटिव की बात नहीं कर रहा हूँ, बेंजीन पे ये प्लस एच कर रहा होगा, पैरा पोजीशन पे इफेक्ट भी कर रहा होगा, ये मेटा पे है माइनस आई कर रहा होगा, ये पैरा पे है माइनस आर कर रहा होगा।
सबसे बढ़िया हो गया लास्ट डी वाला, क्योंकि ड्रॉ कर रहा है माइनस आर से, फिर आएगा माइनस आई सी, फिर आएगा ए, क्योंकि बी में तो उल्टा इलेक्ट्रॉन दे रहा है, हमें नेगेटिव इलेक्ट्रॉन देने नहीं, उससे इलेक्ट्रॉन खींचने हैं। तो D C A B is the correct answer, Agra will be the correct answer. The अब यहाँ पर ध्यान रखना, आगरा करने से पहले सोच लेना कि एसिडिक स्ट्रेंथ पूछी कि पी की पूछा है, एसिडिक स्ट्रेंथ तो मैं सही हूँ, ध्यान रखना। कभी आपको पी के पूछ लिया और तुम बैठ के, तो the correct answer is non arom. अब आप देखिए ये एक सेगमेंट, हाँ एक चीज मैं भूल गया, एसिड बेस के साथ साथ एरोमेटिसिटी, ये दो सेगमेंट मैक्सिमम पूछे जाने वाले सेगमेंट है, jee mains और एडवांस। तो नॉन एरोमेटिक कंपाउंड सल्फर, ये दो पाई इलेक्ट्रॉन दो पाई, क्या इसमें करंट आएगा, क्या इस कंपाउंड को छूने पर? अबे करंट की बात तो पहले कोई किया ही नहीं करता था। Four N plus two, four N plus two, four N, अरे भाई सवालों के साथ साथ ये सिखाया जाना चाहिए ये एरोमेटिक नॉन एरोमेटिक का मतलब क्या होता है। नॉन एरोमेटिक जो करंट प्रोड्यूस ना करे, ऐसे कंपाउंड जो करंट प्रोड्यूस ना करें। दो चार छः, यहाँ छह इलेक्ट्रॉन का करंट आएगा, यहाँ ये होगा एरो, दो चार छः दस, पूरा पी देखो एक साथ, ये दस इलेक्ट्रॉन पेरी पेरी पे longest resonance naphthalene aromatic four N plus two current आएगा और बड़ी पेरीफेरी में आएगा ये वाला दो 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 छः, फिर से एरो करंट आएगा छूने पे। ये वाले में सर दो और दो चार, सर एंटी एरोमेटिक हो गया। अरे भाई क्या पूरे लूप में रेजोनेंस हो रहा है? यहाँ पे पी ऑर्बिटल है, यहाँ पी है, यहाँ पी है, यहाँ पी है, क्या इस पोजीशन पे कोई पी ऑर्बिटल मौजूद भी है? ये मत बोलना एस पी थ्री है इसलिए नहीं होगा, रैपट मारूंगा उल्टे हाथ की, कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक्स ना करेंगे। एस पी थ्री है इसलिए नहीं होगा। मैं आपको ऐसे कितने एस पी थ्री बता दूंगा एटम जो रेजोनेंस कर रहे होते हैं। एसओ थ्री ले ले तो एसओ थ्री एच ले, क्या एसओ थ्री एच में ये सल्फर रेजोनेंस में तो नहीं करना चाहिए था ना, करता है ना, थ्री है तब भी पी पाई है, पी ऑर्बिटल चाहिए या डी ऑर्बिटल चाहिए, पैरेलल या नियरली पैरेलल, बात खत्म, दैट्स इट। ये रेजोनेंस कर रहे हैं, ये पार्ट रेजोनेंस कर रहा है पर करंट नहीं बन रहा, क्योंकि करंट के लिए पूरे लूप में इलेक्ट्रॉन दौड़ने चाहिए। तो चार इलेक्ट्रॉन का रेजोनेंस तो हो रहा है लेकिन पूरे लूप में ना होने के कारण it will become non aromatic. समझ में आया? It will become non aromatic. तो the correct answer of the non aromatic पहले सही है। The correct order of stability of following cations, cation की स्टेबिलिटी देखनी है, सिंपल रेजोनेंस हाँ हो रहा है।
दो अल्फा है, कुछ भी नहीं है, हाइपर है। यहाँ पे रेजोनेंस हो रहा है, इसके मुकाबले थोड़ा सा ज्यादा हो रहा है बस, इसीलिए थ्री सबसे अच्छा, फिर वन, फिर टू, थ्री वन टू भी तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन था, कुछ दिमाग लगाने वाला था नहीं। Three one two, Bombay is the correct. Considering the basic strength amines in the aqueous solution, फिर आ गया नाटक। Which one has the smallest PKB? PKB भाई साहब, PKB basic का उल्टा, PKB कम है मतलब बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा है, मोस्ट बेसिक। इतनी शिद्दत के साथ करने के बाद ही आगे मूव पानी में बताना है, और मिथाइल वाला केस है, सेम क्वेश्चन आप देख रहे हो, सेम क्वेश्चन जो अपन ने किया होगा मोस्ट बेसिक टू डिग्री वाला, Delhi will be the correct answer. बच्चा यही फंसता है, वो ही पढ़ नहीं पाता, लीस्ट वो आंसर निकाल लेता है लोएस्ट, अच्छा smallest least basic strength two one three, yes yes जीत गए, स्मॉलेस्ट पीकेबी मोस्ट बेसिक। ये एग्जाम, ये सर हम हम तो सर कर लेते हैं ना, नहीं कर पाते, एग्जाम में नहीं कर पाते। एग्जाम प्रेशर इतनी बड़ी चीज होती है कि हम एग्जाम में हमसे कुछ मिलता है क्या हो गया, सीरियसली। कौन सा कंपाउंड लीस्ट रेजोनेंस स्टेबलाइज है? रेजोनेंस तो हो रहा होगा या नहीं भी हो रहा होगा, पर रेजोनेंस स्टेबलाइज सबसे कम हो रहा है। यहाँ रेजोनेंस हो रहा है, हाँ, दो दो दो, कहीं ना कहीं सवाल एरोमेटिसिटी को ट्रिब्यूट किया गया है, लैंग्वेज चेंज कर दी गई है। दो चार छह, ये एरोमेटिक है तो तगड़ा स्टेबलाइज है रेजोनेंस की वजह से। दो चार छह, ये भी एरोमेटिक है, ये तगड़ा स्टेबलाइज है एरोमेटिक। ये भी दो दो एरोमेटिक है, ये तगड़ा स्टेबलाइज। तो क्या मतलब एरोमेटिक हमेशा स्टेबलाइज करेगा? ऐसा नहीं होता। क्वेश्चन की फ्रेमिंग देख के समझ जा रहा हूं कि तीन एरोमेटिक देख के चौथा एरोमेटिक ना देना मतलब वो पूछना चाह रहे हैं एरोमेटिक कौन सा नहीं। पर इस लाइन का मतलब कभी देखो, ये jee mains का पेपर है, इतनी एक बहुत बहुत भारी लाइन बोल रहा हूं। दुनिया के सारे एरोमेटिक, ये बात मैंने क्लास में भी बोली है, दुनिया के सारे एरोमेटिक कंपाउंड्स बहुत स्टेबल होते हैं रूम टेम्परेचर पे। फालतू बात, ऐसे एरोमेटिक कंपाउंड्स भी होते हैं जो रूम टेम्परेचर पे अनस्टेबल होते हैं। तो देखो तो एरोमेटिक है, तो एरोमेटिक में ये कब हुआ आज तक, ऐसा कब बोला गया कि एरोमेटिक है मतलब तुम तो दुनिया के सबसे बढ़िया लोग हो गए? ऐसा कभी नहीं बोला। अच्छे हो with compare to non and anti aromatic. जैसे आपको एग्जांपल ये भी दिया हुआ है मैंने, बेंजीन और साइक्लोहेक्सेन में पढ़ा हुआ है हमने, बेंजीन और साइक्लोहेक्सेन में साइक्लोहेक्सेन ज्यादा स्टेबल है, एरोमेटिक है ना बाढ़ में गया।
हर छोटी चीज ध्यान देना, you will be a happy person. ये वाले में जब यहाँ पे ये रेजोनेंस कर रहा है ऐसे, ऐसे नॉन एरोमेटिक है, रेजोनेंस तो यहाँ भी हो रहा है, पर ये इन सब में सबसे कम स्टेबलाइज है। आई होप आप सभी को समझ में। फिर से बेसिक स्ट्रेंथ का सब। अब हम मूव कर रहे हैं अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस तक के। सर क्या इसमें jee mains, jee mains दो हज़ार तेईस के सवाल भी है? बोले ये लिया, बेसिक्स से पूछी है। तो बेसिक्स जैसे की बात करें तो पहले लोकलाइज, डीलोकलाइज, लोकलाइज, लोकलाइज, दोनों, दोनों में कौन सा लूं? ये वाला, ये डीलोकलाइज है, वो काम का है। तो ये जीत गया ना क्योंकि दो है इसलिए। अरे भाड़ में क्या, दो से मत करना, दो लोन पे है इसलिए इसके पास भी इसके अच्छा हो गया ना, कभी नहीं होता। न्यूक्लियोफिलिज्म चेक करते हैं, सॉरी। अब चारों के चारों के अंदर लोकलाइज मौजूद है। अब क्या करूं सर, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कोई नहीं बढ़ा रहा, ये sp3 है तो बढ़ा रहा ना, ये sp2 है, इस पे sp2 देखो ना, ये बढ़ा रहा है, ये लोन पेयर देखकर इस पे डेंसिटी बढ़ा रहा है, इसके लोन पेयर देने से इस पे डेंसिटी तगड़ी बढ़ जा रही है। दूसरी बात, इसका कॉन्जुगेट एसिड बना के चेक कर लेना, इक्विवेलेंट आरएस आएंगे। H प्लस दोगे तो ये NH2 बनेगा, NH2 दोनों डबल, डबल उधर सिंगल इधर, डबल इधर सिंगल उधर, दो इक्विवेलेंट आरएस बनेंगे, इसलिए बहुत तगड़ा माना जाता है। दूसरी बात, आप इससे भी कर सकते हैं, ये लोन पर दे रहा है तो इस पर डेंसिटी बहुत तगड़ी है, तो बढ़िया, ये लोकलाइज एस, लेकिन ये और ये इलेक्ट्रॉन दोनों लोग ठूस रहे हैं, डेंसिटी बहुत बढ़ जाएगी। सबसे बढ़िया हो गया सी, हो गया डी। ए और बी में दोनों लोकलाइज है, पर ए वाला थोड़ा कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, बी वाला थोड़ा सा ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो मोर इलेक्ट्रो। सर आपने ये फंडा यहां क्यों नहीं देखा, ये दोनों तो सेम ही है, क्योंकि यहाँ लोन पेयर के इलेक्ट्रो। अच्छा तो पहले ये देखते हैं, ऑब्वियस सी बात है भाई, पहले इफेक्ट देखोगे ना, रेजोनेंस फिर हाइपर फिर इंडक्टिव। रेजोनेंस हो रहा है इसमें, हाँ, तो डेंसिटी बढ़ गई, हाँ, तो सबसे आगे हो गया। रेजोनेंस हो रहा है ना, हाइपर हो रहा है ना, एक्टिव, हाँ, ये डबल बॉन्ड है, खींचेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कम करेगा, वही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बात आ गई। आई क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव तो है, तो ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो कम इलेक्ट्रॉन देगा। डी सर ये sp2 और sp3 वाला पार्ट कब देखना होता है, जब आपको ये प्लस आर वसर रेजोनेंस वेजोनेंस ना हो रहे हो, तो कोई जैसे एनिलीन, एनिलीन नहीं, बेंजाइल अमीन, ये लोकलाइज, पिरिडीन ये लोकलाइज। अब क्या करूं, वही सेम, ये सिंगल बॉन्डेड है, sp3 है, क्योंकि कोई डेंसिटी बढ़ाने वाला नहीं है, दोनों लोकलाइज है, बाकी सब, बाकी सारे फैक्टर सेम है। तो सी डी ए बी, लग रहा है। और ध्यान रखना, कई बार एरो उल्टा दे रखा है, तुम साले यही कर दिए, कल मैं ऐसे कर दूं ए बी तुम्हारे वाह सी डी ए बी एस, अरे एरो तो देख अंदर के, ये वो गलती है तो बच्चा करता है, इसलिए बता रहा हूं। मैक्सिमम इनोल कंटेंट किसका होगा? इनोल। अब आपसे ये नहीं पूछा है कि कीटो से नहीं, इन चारों में इनोल कंटेंट को कंपेयर करना है एक तरह से। C S three C O C S three. Sir enol content का एक बार ये बार याद बता दो ना कौन सा क्या था। इनोल कंटेंट को सबसे पहले देखते हैं, the first factor you to see the aromatic. कहीं किसी का इनोल एरोमेटिसिटी तो गेन नहीं कर रहा, कहीं किसी का इनोल एरोमेटिसिटी तो नहीं ला रहा इनोल फॉर्म। दूसरा एसिडिक एच, बोले तो कहीं वो एक्टिव मिथाइलिन तो नहीं है। दो जगह रेजोनेंस, एक तरह से टू टाइम्स रेजोनेंस। और तीसरा फैक्टर आता है साइक्लिक एडजेसेंट सीओ। जब दो सीओ आजू बाजू हो, दो सीओ आजू बाजू हो तो हाईली रिपल करेंगे, एक आपका इनोल में चल जाएगा ताकि स्टेबलाइज। बस ये तीन वो फैक्टर है चाहे इनोल जो ज्यादा होता है कीटो से, ये कोई फैक्टर नहीं है ना एसिडिक एच है ना साला एरोमेटिसिटी आ रही ना कुछ है, कुछ ना, इसका कीटो अच्छा होगा। हाँ इनोल तो थोड़ा बहुत होगा, बहुत कम होता है। ये लिया, ये लिया, मजा आ जाएगा भाई ये एच निकालने पर। नेगेटिव बना, इधर भी इधर, दोनों तरफ रेजोनेंस। 76% इनोल होता है, 76%। सर ये याद कर लूं, कर सकता है, तेरी इच्छा है। यहाँ पे तो वही है सर, यहाँ पे भी आप कैसे बोलोगे? आपको मैं एक बात बोलूं, चौंकाने वाली बात, मजा आ जाएगा आपको। 8% इनोल बनता है केवल, हैं? हाँ सर ऐसा क्यों? 8% इनोल में जाता है ये कंपाउंड केवल और केवल, क्यों सर? क्योंकि जब नेगेटिव बनेगा वो उस तरफ रेजोनेंस नहीं कर पा रहा होता है कि वो बिजी हो रहा है। याद है आपको मैंने कहा था कि ये ऑक्सीजन का लोन पे इधर ऑलरेडी बिजी है, तो ये नेगेटिव पूछ रहा है मेरे साथ रेजोनेंस करोगे? वो बोला है नहीं नहीं, मेरे साथ पहले ही मैं सिंगल नहीं हूँ, मैं पहले ही डबल हूँ, मैं ऑक्सीजन के साथ रेजोनेंस पहले ही कर रहा हूँ, तुम प्लीज रेजोनेंस कम करो, मेरी तरफ चिपको मत। हाँ इस तरफ जाएगा शानदार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इसलिए ये मजा आ जाएगा। इससे बहुत कम हो जाता है, और दोनों तरफ लगा दिए होते ओ ओ ए टी तो और कम, टेन टू माइनस सेवन ये लिया। अब यहाँ देखो इतना गंदा होगा, क्योंकि पहले तो ओ रो रहा था कि ओ, ओ बोल रहा है मैं रेजोनेंस कर रहा हूँ, एन बोल रहा है साले वहां तो तुम ओ, ओ को नहीं संभाल पा रहे थे, मैं तो एन हूं, मेरी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, मैं तो और ज्यादा लोन पेयर दूंगा, तो मैं तो रेजोनेंस करता रहूंगा, मैं तुम्हारे रेजोनेंस को उधर नहीं करने दूंगा। बेस आएगा तो ये एज भी निकाल सकता है, ऑटोमराइज ये भी कर सकता है, तो इनोल कंटेंट बहुत कम हो जाता है इसका।
The order of enol content will be the order, और सर ऑर्डर भी निकालोगे, क्यों नहीं निकालेंगे? Order will be B C D. Sir ये सबसे पीछे क्यों, क्यों चला गया सर डी और, डी और सी से? क्योंकि यहाँ कम से कम एक बार तो यहाँ भी हो रहा है, यहाँ भी हो रहा है, कुछ तो कर रहा होगा, कुछ तो कर रहा होगा। इन इससे तो इस, इसके मुकाबले तो दोनों थोड़ा ठीक होगा रेजोनेंस। सबसे बढ़िया हो गया बॉम्बे, 76% मैक्सिमम इनॉल कंटेंट। आप समझ रहे हैं ये सब बातें रिवाइज कराना, ये सब चीजें करना, यही आपका एक्स्ट्रा एडवांटेज है। जो बच्चे इन बातों को समझ गए और इस बात को पॉजिटिव एंड पे ले लिया, वो फोड़ देंगे। वो इस बात को समझ भी रहे हैं कि मास्टर ये क्यों बता रहा है। समझ रहे हैं बात को मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? सीरियसली जिनको लगता है तो आता है, इसमें क्या ही बता रहे हैं यार, तो फिर कोई दिक्कत नहीं। कॉन्जुगेट बेस भाई, conjugate base P pi D pi होगा तीन बार, तीन बार पी पाई डी पाई, तीन बार पी पाई डी पाई, तीन बार पी पाई पी पाई। बताओ कौन सा अच्छा होता है, पी पाई पी पाई या P pi D pi? P pi P pi, obvious सी बात है। Order will be D B A B B S. तो एसिडिक स्ट्रेंथ विल बी सबसे मैक्सिमम डी, फिर ब्रोमीन आयोडीन वाला, फिर ब्रोमीन, फिर क्लोरीन, साइज के हिसाब से। दैट्स इट। अच्छा तीन विड्रॉ, अच्छा यहाँ NO2 था तो और मजा आता, पढ़ा है अपन ने स्ट्रॉन्गेस्ट माइनस आर, तो D will be the correct answer. ये लिया एसिडिक स्ट्रेंथ का सवाल। आप सब समझिए कितने एसिडिक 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 सवाल आ रहे हैं एसिडिक स्ट्रेंथ के। The correct order of acidic strength ये लिया। <clears throat> तो पहले कॉन्जुगेट बेस बनाता हूं, सब यही करते हो सबके अंदर, और क्या करूंगा। ट्रिपल बॉन्ड पे माइनस बहुत ज्यादा स्टेबल, ट्रिपल बॉन्ड पे माइनस बहुत ज्यादा स्टेबल, डबल पे माइनस कम स्टेबल। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस तगड़ा ईएन इन दोनों में। अब बच्चा तो दे रहा तो ये बेकार हो गया, ऐसा नहीं होता भाई। पहले एटम देखो ना नेगेटिव कहाँ है, इनके इफेक्ट तो बाद में आएंगे ना, पहले तो कहाँ एच निकाल रहे हो। ध्यान रखना कई सारे बच्चे 2023 के सवाल एसिडिक स्ट्रेंथ के कम कर पाए क्योंकि उन्होंने कभी फील नहीं लिया कि एसिडिक स्ट्रेंथ होती क्या है। बस ये आंसर, ये आंसर नहीं, एच कहाँ से निकाल रहे हो मायने रखता है। अगर मैं ऑक्सीजन से, आप समझना, जैसे अगर मैं बात करूं टोलुइन, मैं बात करूं कोई भी ले लो, ये ओ एच, ये बहुत तगड़ा एसिड है, इसके मुकाबले जमीन आसमान का फर्क है। और सर इसको नेगेटिव आएगा रेजोनेंस करेगा, इसको रेजोनेंस नहीं कर रहा। अरे भाई एच कहाँ से निकाल रहा है ये तो देख, तो ऑक्सीजन से एच निकाल रहा है तो वो बॉन्ड बहुत जल्दी टूट जाएगी, बिकॉज इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस बहुत तगड़ा है, उस पर नेगेटिव बहुत ज्यादा स्टेबल है। मैं तो क्या बोलना चाह रहा हूं मैं, मैं ये आपका तो अब सबसे बढ़िया इन दोनों में ये हो गया, इन दोनों में कौन अच्छा होगा? ये इलेक्ट्रॉन दे रहा है, सी एस थ्री के इलेक्ट्रॉन देने की वजह से ये अनस्टेबल हो गया। एनसीईआरटी का सवाल है ये आंसर है, तो थोड़ा सा अनस्टेबल हो गया, और ये तो और अच्छा नहीं हो गया, अरे इससे अच्छा कैसे हो जाएगा? ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, सबसे बढ़िया हो गया ये, मतलब ऑर्डर ये होगा, ये ट्रिपल एच वाला सब, सबसे आगे, ये एक ही ऐसा नहीं, ये देखो हुआ, मैं, मेरे से गलती हो रही थी, एरो उल्टे, एरो उल्टे हैं, हाँ एरो आगे वाले मैच सबसे आगे, ये दोनों देखो, ये तुम जैसे लोगों के लिए आंसर दिया हुआ, ऑप्शन दिया, दिया हुआ है, C will be the correct. I hope आपको मेरी बात समझ में आई। ये देखो आया तगड़ा सवाल एसिडिक स्ट्रेंथ का। अब सवाल चालू होंगे एकदम ब्रांडेड ब्रांडेड सवाल है। ये लिया, नेगेटिव बनाया, U minus two equivalent R S, मजा ही आ जाएगा। रेजोनेंस, रेजोनेंस three point five, three point five, three point two five. अब सबसे बढ़िया हो गया बी वाला आर एस। अब इन दोनों में कौन अच्छा है सर? इन दोनों में ये NO2 इसके पैरा पे है, इसके मेटा पे है। ये पैरा वाले पे क्या कर रहा होगा, माइनस आर कर रहा होगा, खींचेगा, मजा ही आ जाएगा, सबसे तगड़ा रेजोनेंस होगा। फिर आएगा सी, फिर आएगा डी, फिर आएगा। मैं आपको आजकल सवाल ऐसे बहुत पूछे जा रहे हैं, ये चेक कर लो, पीके तो नहीं पूछा है, बी सी डी हमेशा चेक करो पहले कि एसिडिक स्ट्रेंथ पूछेगी सर, एसिडिक या पीके पूछा है। बच्चे गलती करते हैं इसके अंदर, इसलिए बोल रहा हूँ। B C D A is a correct answer. फिर मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन ले देखिए, एक ही काम है एसिडिक हाइड्रोजन का पीके 25 के आसपास होता है। याद कर लो क्या? हाँ कर ले, आसान रहता है फिर। ये दो दो एच भाई मेरे भाई, इधर भी रेजोनेंस, एक्टिव मिथाइलिन रेजोनेंस, मजेदार। ओ हो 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 नेगेटिव, इधर भी इधर भी इधर भी, भाई साहब यहाँ पे अब आया मजा। तीनों टाइप रेजोनेंस, दो टाइप रेजोनेंस, एक बार रेजोनेंस। सबसे गंदा कौन सा होगा? सबसे गंदा होगा दिल्ली वाला। कार्बन साइज निकालना है, फिर आएगा आपका आग।
अब अपना अपना दिमाग लगे बताओ ऑर्डर क्या होगा, बताइए ऑर्डर क्या होगा, बताओ बताओ। एक्चुअली अगर इस सवाल में एसिडिक स्ट्रेंथ की जगह इनोल कंटेंट पूछा जाता तो कहानी चेंज हो जाती, बिल्कुल चेंज, तब भी आगे आता है। आगे ये लिखा हुआ है, तो हमारे पास तो नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। नेगेटिव चार्ज दो रेजोनेंस कर रहा है तीन बार, I agree. वो मेरे को ऐसा लगता है कि वो तीन ज्यादा बेकार है इससे, क्योंकि यहाँ दो प्योर है, यहाँ पे तो ये ओ के लोन पे भी रेजोनेंस कर, अच्छा ये, ये नहीं होते, एम ई एम ई एम ई होते, बहुत बेस्ट होता, तगड़ा मजा आता। ठीक है, jee mains वाले हैं, पूरा प्रो गधे होते ही हैं। B C I D is the acidic strength order, तो the B will be the most acidic hydrogen. I hope आपको समझ में आया हो। आगे चलते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। ओहो, क्रिस्टल बॉइलिंग पॉइंट ये हम आगे लेंगे, सॉरी इसके लिए, वैसे तो कर सकते हैं, ये आईओसी का सवाल है। Inter, intra edge bonding, inter edge bonding, हाँ, उसका सवाल आईओसी का सवाल है ये। बॉइलिंग पॉइंट ये उसका बी का ज़्यादा होगा, सही स्टेटमेंट है। B dissolve more ready than A in water, पानी में वो ज़्यादा एज बॉन्डिंग करेगा या आपस में करेगा तो कम घुलेगा, तो ज़्यादा घुलेगा क्योंकि सब सारे एज बॉन्डिंग तगड़ा करेगा तो ज़्यादा सॉल्वेशन होगा उसका, बी ज़्यादा डिजोल्व होगा। यस सही बात है। H bonding, B is crystalline, melting point crystalline like then crystalline, वही वाली बात है, एज बॉन्डिंग की बात कर रहे हैं, लेकिन मैं कहीं ना कहीं तो थोड़ा सा गलत मानता हूँ। क्रिस्टलाइन नेचर के अंदर आप अगर बात करें, मतलब पैरा वाला ज़्यादा क्रिस्टलाइन होता, that melting point उसका ज़्यादा ज़्यादा होता है, तो ये वाला गलत है। कौन कौन से सही है पूछा है, बी एंड सी कह दिया क्या, only A, A and B, B is the correct answer, B is the correct answer. कुछ भी नहीं है सवाल, बिल्कुल दम वाला सवाल नहीं है, ये है रिएक्शन का सवाल है। आज के बाद कभी भी ध्यान रखना, AgNO3 का सवाल आए तो पक्की बात है AgX निकलेगा, AgX निकलेगा। ये सवाल या तो एरोमेटिसिटी का होगा या नंबर ऑफ AgCl बनने पे कहानी होगी, और कुछ नहीं आता AgNO3 पे। यहाँ पे बहुत बहुत जल्दी निकलेगा, प्लस बनेगा, एरोमेटिक बन रहा है। यहाँ निकला तो भी एरोमेटिक बन रहा है, यहाँ निकला छह अल्फा एच के साथ जा रहे हो, यहाँ निकला तो पाँच alpha H and minus I effect of NO2 लग रहा है। इन दोनों की बात करें तो यहाँ बच्चा गलती कर देता है, वो सोचता है वो में खींचेगा, मेरे ये कैटायन रेजोनेंस करेगा तो ये कैटायन यहाँ भी आएगा, यहाँ भी आएगा और यहाँ भी आएगा, इसी रीजन से इसको ऐसे लिखते हैं, ये प्लस, समझे, टू। तो देखो सॉरी ओ एम ई, तो ये ओ के लोन पेयर देने की वजह से ये केटायन विल गेट स्टेबलाइज। तो इस केटायन के स्टेबलाइज होने के कारण ये आपका ये केटायन इस लो इसने दिया, लोन पेयर दिया, इस केटायन के स्टेबलाइज होने के कारण ये अच्छा हो गया, भी अच्छा है। कई बच्चे माइनस लग रहा दूर है माइनस, आप पहले आर एस देखें इसका और आपको रीजन होगा। इसका एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल मैंने दिया था, ये वाला, ये अब तक का सबसे स्टेबल केटायन देखा गया है, अब तक का मोस्ट स्टेबल केटायन देखा गया है। ये क्यों देखा गया होगा? प्लस यहाँ, प्लस यहाँ, प्लस यहाँ, एरोमेटिक तो है ही है, दो पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक। दूसरा, जब यहाँ प्लस आएगा तो भी डांसिंग, यहाँ प्लस आएगा तो भी डांसिंग, यहाँ प्लस आएगा तो भी डांसिंग, तीन बार डांसिंग रेजोनेंस और एरोमेटिसिटी तगड़ा, थ्री इक्विवेलेंट आर एस बहुत तगड़ा। इसीलिए B A C D. I hope आपको मेरी बात समझ में आई होगी। अब देखो आप ए बी सी डी और बी ए सी डी में फंसेंगे, ऑप्शन दिया गया है, तो आप समझिए हर तरीके के पैतरे jee mains फेंकता है तो ये बच्चा फंस जाए और वो गलत करके आए। अब देखिए 2020 में कितने सवाल पूछे गए हैं। Shortest CL bond, CL bond सबसे छोटी हो, अगर रेजोनेंस बढ़ गया, रेजोनेंस हो रहा होगा तो रेजोनेंस मान लेते हैं, एग्जांपल लेते हैं, ये रेजोनेंस कर रहा है, तो लोन पेयर रेजोनेंस करने के कारण ये बॉन्ड कैसी हो गई, पार्शियल डबल बॉन्ड। इसके लिए हम पढ़ते भी कि ये compound S N one S N two नहीं करता। क्यों नहीं करता? ये बॉन्ड टूटती नहीं, स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड हो गई है, बॉन्ड स्ट्रॉन्ग हो गई, लेंथ सबसे छोटी हो गई, छोटे सबसे लेंथ छोटी क्यों हो गई, पाई कैरेक्टर आ गए, लेंथ छोटी हो गई, तोड़ना मुश्किल हो गया। ये आपकी सिंगल, ये प्योर सिग्मा है, ये प्योर सिग्मा है, ये प्योर सिग्मा है, ये सिग्मा प्लस पाई है, ये पार्शियल पाई है, ये पार्शियल पाई बॉन्ड है। इस वजह से ये बॉन्ड सबसे छोटी होगी, सिग्मा की लेंथ सबसे ज्यादा, फिर, फिर पाई आता है। B will be the shortest CL. Strong strength की बात नहीं की, स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्गेस्ट पाई भी यही होगी, स्ट्रॉन्गेस्ट सीएल बॉन्ड ये होगी, शॉर्टेस्ट तो है ही है, स्ट्रॉन्गेस्ट भी यही होगी, क्योंकि बॉन्ड टूटेगी नहीं। वही same AgNO3 same plus stability देखनी है बस, केटाइन की स्टेबिलिटी देखो बेटा, बिंदास केटाइन की स्टेबिलिटी। एजीबीआर निकालो, येलो पीपीटी बनाओ, पेल येलो, ये लिया, समझो सवाल केवल और केवल केटाइन की स्टेबिलिटी और कुछ नहीं। सर ये रीअरेंज कर जाएगा, वो सब बात की बात है, आपको इनकी देखनी है, है ना। सबसे बढ़िया तो एक चीज तो तय है, ए में एन लोन, एन का लोन पेयर बैक बॉन्डिंग कर रहा है भाई साहब, बी भी मिल रही है, बोले बी भी नंबर वन, देखो यहाँ भी बैक बॉन्डिंग मिल रही है, यहाँ भी बीबी मिल रही है, ओ का लोन पेयर यहाँ भी बीबी मिल रही है, यहाँ नहीं मिल रहा कुछ भी, सबसे गंदा हो गया बी। अब बात करें इन तीनों में अच्छा कौन है, तो बैक बॉन्डिंग ज्यादा ये बेकार हो गया क्योंकि ओ का लोन पेयर बहुत कम देगा। अब ए और सी में कौन अच्छा होगा, ए और सी में एन लोन पेयर दे रहा है, एन लोन पेयर दे रहा है, लेकिन यहाँ पे लोन पेयर रेजोनेंस कर रहा है, एन के लोन पेयर के रेजोनेंस करने के कारण इधर जाने की टेंडेंसी थोड़ी सी कम हो गई, यहाँ प्योर उसी को मिल रहा होगा, इसलिए ए सबसे फास्ट रिएक्ट करेगा, विल फॉर्म द। अब देखो <coughs> बोला ना कौन पीपीटी बनाएगा मोस्ट रेडिली, सबसे जल्दी, तो ये सबसे जल्दी क्योंकि बैक बॉन्डिंग सबसे ज्यादा होगी, एन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है ऑक्सीजन से, जल्दी देगा, और यहाँ डीलोकलाइजेशन होने के कारण थोड़ा सा कम दे पाएगा। यही करना है, आप समझिए सवालों में यही बार बार पूछा जाता है। तगड़ा सवाल, मतलब ये प्योर एडवांस का सवाल मानता हूं मैं, इस पर घुमा फिरा के सवाल पूछे जाते हैं। इस वीडियो में काफी चीजें पूछ सकता हूँ, गैब्रियल थैलीमाइड एंड ऑल, बहुत सारी चीजें मिक्स कर सकता हूँ मैं इसके। ये लिया लोकलाइज, डीलोकलाइज, लोकलाइज, ये वाला लोकलाइज वाला लेंगे, ठीक है। अब वाहियात हो गया बी वाला, बी वाला तो सबसे वाहियात, बी वाला तो मैं बेस ही नहीं मानता, क्यों? पायरोल है, इसकी वजह से एरोमेटिसिटी आ रही है, तो ये तो अपना लोन पेयर इस जन्म में तो नहीं देगा। अब बचा ए, सी और डी, क्या कोई डेंसिटी बट अच्छा आपने अभी सिखाया था पिछले वाले में, पहले देखें कोई डेंसिटी प्लस आर तो नहीं हो रहा, नहीं नहीं, हाँ ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन देके इस पर डेंसिटी बढ़ा रहा है, आई एग्री, एरोमेटिसिटी के चलते ये लोन पेयर अच्छा डिस्पर्स होगा तो एन पे थोड़ा सा कम जाएगा, पर इनमें तो है ही नहीं, है ही नहीं, बढ़िया हो गया ये वाला डी, और इक्विवेलेंट आरएस भी होगा, एच दोगे इक्विवेलेंट आरएस, डी सबसे बढ़िया होगा। अब बचा ए और सी में कोई डेंसिटी नहीं बढ़ रही, अब देखेंगे वो ये sp2 है, ये sp, तो वो कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन देगा, कम इलेक्ट्रॉन देगा, डी के बाद, डी के बाद आएगा A D C A. I hope आपको मेरी बातें समझ में आई हो। D C A B is the correct A. फिर से वही अल्फा हाइड्रोजन किसके अंदर मोस्ट एसिडिक है, नेगेटिव, नेगेटिव, मजा ही आ गया। कहा था ना मैंने आपको पंडे वो के वही सवाल बार पूछ रहे हैं।
I agree C B सबसे अच्छा हो गया। अब ये नहीं कि बी सबसे अच्छा, ओह इन दोनों से एक ढूंढेंगे। अब पूछा है ए और सी में, अरे भाई ये सब काम क्यों करना है तुम्हें, तुम्हें ये सारे काम क्यों करने हैं जुगाड़ वाले? आराम से इनको तो देखो ही मत, सही बता रहा हूं, एक मिनट ज्यादा ले लो पर इनको मत देखो, इनको देखते जुगाड़ लाओगे, दिमाग में ऑप्शन को कैसे मैनिपुलेट करना है ये आएगा। मत सीखो। कई लोग बोलते हैं ये, ये खट गया, वो पीछे, ये आगे, अरे भाई वो वो ऊपर, ये देखो, या इन तीनों में बात करें प्योर रेजोनेंस। अभी बताया आपको रेजोनेंस हो रहा है, पर ये ओ बोल रहा है मैं भी रेजोनेंस कर लूंगा, कर ले बेटा तू भी कर। एन बोल रहा है मैं भी रेजोनेंस करूंगा। तो आप देखिए नेगेटिव ए, सी और डी में सबसे ज्यादा रेजोनेंस कहाँ होगा? ए में। क्यों सर? कि सी और डी में यहां वाले बोले नेगेटिव बोला क्या मैं रेजोनेंस कर लूं तुम्हारे साथ, वो बोला ना, I am busy with the oxygen, I am busy with the nitrogen. कौन ज्यादा बिजी होगा? एन इलेक्ट्रॉन ज्यादा देता है, ज्यादा रेजोनेंस करेगा, ये वाला और कम जा पाएगा। सिंपल बात है, बोलते हुए करो ना, एन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है ज्यादा रेजोनेंस करेगा, ये कम रेजोनेंस करेगा। बात करो, सी आएगा, ए बी, कहीं है क्या बी एस सी डी? हाँ इसमें तो ऑप्शन डी पीछे छुप गया, डी और पीछे आएगा, ठीक है ऑप्शन ये आप सही कर लेंगे यार, ठीक है ऑप्शन मिस्टेक हुई होगी, बी सबसे आगे आएगा, बात खत्म। I hope आप सबने सही किया हो, तो D will be the correct answer. Next question, the increasing order of PKB values of the following compounds is PKB। देखो वापस PKB पूछा है, PKB is inversely proportional to basic. पहले एक काम करता हूं, बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर निकाल लेता हूं। तमीज से जब सॉल्व करो लिख लो कि मैं बेसिक स्ट्रेंथ निकाल रहा हूं। कई बार क्या होता है, हमने आंसर निकाला, फट के आंसर मार देते, ऑप्शन पक्का होगा। मिस्टेक हुई है, आगे पीछे हुआ, डिस्प्लेस हुआ, कोई नहीं, ये लिया। तो क्या देखते हो आप सबसे पहले? Localise, delocalise, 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 चारों ही डीलोकलाइज है। अब डेंसिटी चेक करनी पड़ेगी। ये ओ अपने लोन पेयर दे रहा है, पैरा पे है, तो डेंसिटी बढ़ा रहा होगा। दूसरी बात, एक चीज तो तय है कि फर्स्ट सेकंड ज्यादा बेसिक होंगे थर्ड फोर्थ, क्योंकि इन दोनों में डेंसिटी ज्यादा है, दो मिथाइल इलेक्ट्रॉन दे रहे होंगे, इनमें एक एक मिथाइल ही है। तो इन दोनों में कौन अच्छा होगा? तो ये लोन पेयर दे रहा है तो डेंसिटी और ज्यादा बढ़ा रहा होगा, इसीलिए फर्स्ट सेकंड, थर्ड और फोर्थ में मेटा पे लगे हैं, माइनस आई कर रहे होंगे। अब आप देखो माइनस आई की सीरीज कैसे काम आती है, ऐसे काम आती है, माइनस आई ऐसे कर रहा हो तो कहीं ना कहीं आप ये बोल सकते हो कि इसमें और इसमें यहां पे माइनस आई ज्यादा लग रहा होगा कि सी एन का माइनस आई तगड़ा होता है ओ एच से, तो ज्यादा खींच रहा होगा तो डेंसिटी और कम कर रहा होगा, वो अच्छा होगा। फोर, अब ये करते ही बच्चा आंसर ढूंढता है कहाँ है one four one two four three कहाँ है। अरे भाई मत करना ऐसा, मत करना ऐसा, उल्टा करना बाकी है अभी। Three four two one, that is C will be the correct answer. उल्टा करना मत भूलना। PKB, PK, acidic strength, basic strength. आपको मैंने वो वाला पार्ट भी बताया कि बच्चा कहां फंसेगा, कौन सा कंपाउंड नॉन एरोमेटिक है। मैंने कहा ना आपको, आप देखिए अब तक कितने सवाल हो गए, तीस पैंतीस सवाल हो गए, साला सबके अंदर तीस सवालों के अंदर एसिडिक बेसिक एसिडिक बेसिक यही बात पूछ रहे बार बार। दो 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 एरोमेटिक है, मतलब एरोमेटिक, दो खाली वैकेंट वैकेंट, दो मतलब पूरे में हो रहा, हाँ पूरे में हो रहा, और दो मतलब एरोमेटिक, दो छः दस एरोमेटिक, दो दो दो। यहाँ पे कोई पी पाई अवेलेबल नहीं, तो रिंग में करंट नहीं आ रहा, नॉन। दो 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 आठ और छः चौदह, फोर्टीन, मतलब ये फ्यूज वाला कॉन्सेप्ट है इन नॉन एरोमेटिक। नॉन एरोमेटिक कौन सा हुआ? B is your non aromatic. ये लिया, एसिडिक कैरेक्टर पूछा है, नेगेटिव बना लिया। इस पे हमेशा बाद में आया करो, पहले ऊपर देखा करो, नेगेटिव लो। इन तीनों को बिना देखे बोल, इन चारों को देख के बोल सकता हूँ ये सबसे गंदा होगा। इक्विवेलेंट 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 सबसे गंदा। तो आपका आंसर आ गया वन सबसे पीछे। एसिडिक पूछा कि पीके वन सबसे पीछे है। अब इन तीनों में देखना है, और तो कोई फर्क है नहीं, बस फर्क इनके ऑर्थो मेटा पैरा पे है। तो माइनस are कुछ नहीं, प्लस एच, भाई साहब एक खींच रहा है एक दे रहा है, देना तो है ही नहीं, देना तो पाप है। इलेक्ट्रॉन दोगे तो अनस्टेबल, लेकिन सर फिर तो अगर अनस्टेबल तो ये आगे आना चाहिए था, ऐसा थोड़ी होता है। क्या बोला, पहले इसको कंपेयर सिस्टमेटाइज वे में एकदम काम किया करो, सबसे अच्छा हो गया टू फोर गंदा आएगा थ्री आएगा। होप आपको मेरी बात समझ आई हो। कुछ भी नहीं है, Two three four one. Hope समझ में आया हो। टू थ्री फोर वन किधर है भैया? आगरा इज द करेक्ट। ऐसे ही सवालों को करना है बार बार, और कुछ नहीं है, कुछ कुछ है नहीं। Correct order of basic nature, sir पानी में निकालना है कि ऐसे ही? कुछ नहीं लिखा, दोनों लेके चलूंगा। और सर दोनों ऑप्शन में दिए हो तो पानी वाला करना। हाँ? नई बात सिखा रहा हूं आपको, सीख जाना। एक्वस फेज में भी निकालो, पानी में भी निकालो, दोनों ऑप्शन में हो, जो आंसर आपके दोनों में आ रहा है तो फिर पानी वाला सही करना। एक कोई आ रहा हो तो बात ही खत्म हो गई। समझ रहे बात को? फिनाइल मिथेनामाइन, ओके मिथेनामाइन मतलब यूपीएससी नाम दिया है, बेंजाइल अमीन हो गया एक तरह से। N N dimethyl aniline, N H two dimethyl भी है, एन मिथाइल एनिलीन। अच्छा एनसीईआरटी का सवाल है ये, सेम टू सेम मैंने नोट करवाया। बेंजीनामाइन एनिलीन को बोलते हैं साले शाणे जानबूझ के। ये मैंने मैंने ये मेरे नोट्स में भी होगा सेम सवाल, क्योंकि मैं इसको एनसीईआरटी से पीकेबी से कंपेयर करवा रखा है मैंने, इनकी वैल्यूज दी हुई थी पीकेबी के लिए। तो सबसे बढ़िया मैं तो डायरेक्ट बोल सकता हूँ ये ये लोकलाइज है, लोकलाइज तीनों डी लोकलाइज, सबसे बढ़िया हो गया ए। इन तीनों में बी डेंसिटी तगड़ी, फिर सी, फिर D, A B D. A B C D कहीं दिया है क्या? ये रहा। सर आपने तो कहा पानी का ऑर्डर कहीं दिया होगा, तो अगर पानी वाला ऑर्डर दिया होगा कहीं पे भी तो फंस जाएंगे हम। अगर पानी वाला ऑर्डर दिया होगा तो वो फंस जाएंगे हम। दिया क्या? हाँ, पानी में सबसे आगे सी आएगा, टू डिग्री ना, तो कहीं दिया ही नहीं है, बात ही खत्म हो गई। सर सी क्यों नहीं हो सकता? ए सी बी डी, वही वाली बात है। फिर इन दोनों में आप पानी में कंपेयर नहीं कर पाओगे, दोनों अलग अलग वेरिएबल है। इन तीनों में पूछे मुझसे कोई पानी में तो क्लियर है भैया सी बी। वैसे एक बात और बताता हूँ मैं आपको, दिल से एक बात बताता हूँ मैं आपको, रियलिटी बता रहा हूँ, साले रोना मत कहीं पे। पानी का ऑर्डर केवल मिथाइल और इथाइल के केस में डिफाइन किया गया, इससे ऊपर जाने पर, जैसे यहाँ पर छह कार्बन तो यही है, इतने ज्यादा कार्बन आने के बाद सोल्वेशन इफेक्ट नियरली जीरो हो जाता है। एच बॉन्डिंग का जब इतने मोटे मोटे ग्रुप है तो दोनों आपस में एच बॉन्डिंग कैसे करेंगे दो मोलिक्यूल, या आपस में पानी इसको घेर कहाँ पाएगा, क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी साइज होने के कारण बड़ा लफड़ा होता है, इसलिए जितनी बड़ी साइज होती जाती है एच बॉन्डिंग जीरो की तरफ जाने लगता है। रियलिटी है ये, बोलना मत कहीं जाके, ये एनसीईआरटी की भाषा है। कई लोग बोलते हैं ना कि इथाइल के बाद तो सेम ऑर्डर, सेम ऑर्डर ना होता, कभी नहीं होता। हाँ सही में, ठीक है, उस पर बात हम कभी और करेंगे। है भगवान, है प्रभु, है जगन्नाथ। हाइब्रिडाइजेशन पूछ रहे हैं, हाइब्रिडाइजेशन ए वाले की एस पी थ्री चार सिग्मा, एक दो तीन सिग्मा, टू वाले की एक दो तीन सिग्मा, S P three S P two S P two S P three S P two Agra is correct answer. कुछ एक्सप्लेन नहीं। Aromatic compound, okay, aromatic compound बताना है कौन से। यहाँ कोई पी पाई नहीं है तो भैया ये क्या बन गया है? नॉन एरोमेटिक। दो चार छः एरोमेटिक, दो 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 छः एरोमेटिक, दो दो वैकेंट एंटी एरोमेटिक। पूरे में हो रहा है, चार का हो रहा है, पूरे में हो रहा है, छह का हो रहा है, पूरे में हो रहा है, छह का हो रहा है, नहीं हो रहा तो non aro aro anti aro. कौन कौन से एरोमेटिक कंपाउंड है? तो बी एंड सी कितने है भाई? बी एंड सी समझा आपको? Delhi is the correct. Enol, enol form of acetone exist in less than 0.1%। क्यों? मैंने आपको बताया ना तो एरोमेटिक है इसका इनॉल, ना कोई एसिडिक एच है, ना कोई सीओ सीओ रिपल्सन हो रहा है कि भैया इनॉल जाना मैक्सिमम टाइम कीटो ही स्टेबल होता है इनॉल से। क्यों होता है सर? सीओ बॉन्ड की एनर्जी 746 किलो के आसपास एक सीओ बॉन्ड की एनर्जी बहुत ज्यादा पाई जाती है। तो इसलिए तो हम बोलते हैं पूरी organic chemistry आपको वो काटे लात मार के बाहर। क्यों लात मार के बाहर? सीओ बॉन्ड का बनना एक्सट्रीमली स्टेबलाइज करता है सिस्टम को, इस वजह से ओट लात मारने की कोशिश करता है। याद है आर सी ओ सी एल बोलते अटैक और बाहर, क्यों बोलते हैं ऐसा? क्योंकि सीओ बॉन्ड बनता है बहुत ज्यादा, इसलिए यहाँ पर सीओ तो, तो सीओ हम तोड़ना क्यों चाहेंगे? तब एरोमेटिक बन रहा हो तो ठीक बात है, थोड़ा तोड़ लो यार, यार और ज्यादा स्टेबलाइज बन रहा है ऐसे। इनोल फॉर्म एसीटोन इज ठीक है, however the enol form of acetal, देखो ये कॉमन नेमिंग ध्यान रखना, ये इसकी तरह यहाँ दे दिया लिख के, वो भी हमने अगर C S three C O C S two C O C S अभी बताया था सेवेंटी सिक्स परसेंट होता है इसका, है अप्रोक्सीमेटली फिफ्टीन परसेंट। ना ना इनोल फॉर्म इसका पंद्रह परसेंट नहीं होता। सर मुझे कैसे पता है ना इनका इनका अरे इतना तो पता था कि इसका इनोल ज्यादा होगा सर, तो इसका मतलब ये सेवेंटी सिक्स परसेंट याद करना रहा ना ना, मुझे इतना पता होना चाहिए था कि इसका इनोल ज्यादा होगा कीटो से, तो इसका मतलब तय बात है कि इनोल ज्यादा होगा पचास से तो ज्यादा ही बोलोगे ना, ये तो पंद्रह बोल रहा है तो पंद्रह तो वैसे ही गलत हो गया, ऐसा तो ये, ये तो गलत ही हो गया ना। Enol form acetone acetone is stabilized by the intermolecular H bonding, which is not possible enol form acetone. बिल्कुल सही बात है, एच बॉन्डिंग होगी, एसिडिक भी है, ये OH तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के चलते थोड़ा कट गया, तो एच बॉन्डिंग के चलते पकड़ा, ठीक बात है, ये बात तो सही है। ए, ए गलत है, आर सही है। प्लीज समझ आप लोग? अच्छा सवाल था, बहुत ब्रांडेड सवाल था, बहुत ब्रांडेड। क्योंकि देखकर बच्चे को जिस हिसाब से लैंग्वेज लिखी गई है ना, उस हिसाब से बच्चे को देख के लगता है कि हाँ यार बात तो सही बोली होगी इन्होंने, तो बात तो एकदम परफेक्ट बोली है, तो सही लग रहा है पंद्रह परसेंट, इसको डाटा एकदम एग्जैक्ट लिखा हो ना, बहुत सही लैंग्वेज थी। Sodium hydride can be used as a oxidising agent. ये तो आप कहाँ से आ गया, मैं वैसे ही बोल सकता हूँ एच माइनस है सोडियम हाइड्राइड, एच माइनस जो है खुद क्या होगा, खुद क्या होगा, खुद तो ऑक्सीडाइज होगा, बिल्कुल सही बात है, और सामने वाले को रिड्यूस करेगा। क्यों सर? कि एच माइनस मतलब आपने ये ले लिया सीओ, अटैक करेगा इस पे, सी एस थ्री ओ एच बन जाएगा, ये खुद तो क्या करेगा, ऑक्सीडाइज होगा, क्योंकि माइनस वन से और तो रिड्यूस हो नहीं सकता, माइनस वन से कहाँ जाएगा, या तो जीरो में जाएगा या प्लस वन में जाएगा, यही हो सकता है ना। तो ये खुद तो ऑक्सीडाइज होगा और सामने वाले को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा। Can be, can be oxidise, yes. The lone pair of electrons on nitrogen pyridine makes is basic. सही बात है कि लोन पेयर जो है पिरिडीन का लोकलाइज है तो बेसिक बनाता है, बिल्कुल सही बात है। इसका ये दोनों अलग अलग स्टेटमेंट है, इनका आपस में कोई संबंध नहीं है, both are true statement, both are. इन चारों में लीस्ट बेसिक कौन है भैया? C S three C O volt Y, तो एन एच। ओ भाई साहब ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है याद है किसी को? थैलीमाइड। तो ये कहाँ पढ़ा था? क्या ये हॉफमैन ब्रोमाइड देता है? <laughs> ये कहाँ से थैलीमाइड का भाई है, इमाइड है ये, थैलीमाइड नहीं है, इमाइड है। अच्छा कमेंट बॉक्स में बताना क्या ये कंपाउंड हॉफमैन ब्रोमाइड देगा, और देगा तो क्या आंसर बनेगा, देगा तो नो लिखना। चलिए सी ओ क्या पूछा है, लीस्ट बेसिक, तो जिसका लोन पेयर मैक्सिमम रेजोनेंस कर रहा हो या अवेलेबल ना हो, ये इधर भी रेजोनेंस कर रहा है, तो बोला बोला भैया हम भी हम अपना लोन पेयर ना देंगे, हम बिल्कुल लीस्ट बेसिक है। सबसे बढ़िया आंसर हो गया आपका। क्योंकि जो लोग कमेंट करेंगे ना कि ये हॉफमैन ब्रोमाइड देगा नहीं देगा, वो ये वो लोग होंगे जो सीरियसली पढ़ रहे होंगे। सबसे अच्छा बेस हो गया। अब देखो सी और डी दोनों बोल सकता हूँ, डिपेंड ऑन पानी में है कि नहीं। मैं एक बार को पानी नहीं मानता हूँ तो सी डी बी। क्या आपने कभी ऑर्डर निकाला? आपने आंसर निकाला होगा, बात खत्म। ऑर्डर निकालना बहुत जरूरी है, इसलिए आंसर होगा Agra is the least one.
एरोमेटिसिटी भैया फिर से एरोमेटिक, दो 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 एरो, दो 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 पी पाई नहीं है, नॉन एरोमेटिक, सॉरी एरोमेटिक, दो दो पी पाई नहीं है, एरोमेटिक, दो दो वैकेंट, दो चार, ये आपका एंटी एरोमेटिक चार वाला। पूछा क्या है? एन एरोमेटिक कंपाउंड लो, इतना आसान सवाल है सर, हमने तो केवल ये ये देख के ये कर दिया, गलत है। फर्स्ट टाइम कर रहे हो, चारों निकालो। सही बता रहा हूं, कल को यही, ये तो आपका आंसर आ गया ए में, ये पूछ लिया फंस गए, ये पूछ लिया फंस गए, तो क्या मतलब। इससे अच्छा फर्स्ट टाइम कर रहे हो ना तो अच्छी बात ये कि सारे निकालोगे भैया, एरोमेटिक कौन से नहीं है। आंसर निकालने से कोई मतलब नहीं, आंसर निकाल लिया केवल बस आंसर आ गया, ये, ये देखा आंसर आ गया, चलो आगे चलते हैं, टाइम बच गया। नहीं, टाइम नहीं बचाना, पूरा टाइम लगाना है इसके ऊपर। रे देखो कौन कौन से स्पीशीज रेजोनेंस स्टेबलाइज है, रेजोनेंस कर रहा है, कैटायन के बारे में पूछ रहा है, cation resonance P pi P pi P pi वाले बिंदास रेजोनेंस कर रहा है, पी पाई पाई, यहाँ कोई पी पाई नहीं है, ये लिंक नहीं हो पाएगा, तो नो रेजोनेंस। ये प्लस ऑलरेडी ये पी पाई पी पाई, इस प्लस का कोई काम नहीं, यहाँ भी रेजोनेंस। हाँ अगर ये प्लस यहाँ होता काम। हमने तो वैसे किया sir, double single single double मारूंगा मैं आपको, ऐसे बहुत सारे कंपाउंड बता दूंगा, डबल डबल भी रेजोनेंस कर रहे हैं। आप समझिए मेरी बात को। CO2 देख लो, छोटू एक्सेप्शन मान लो उसको, बड़ा एक्सेप्शन, छोटू रेजोनेंस करता है कि double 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 lone pair तो हमने सिखा सिखा ही नहीं। गधे आदमी, P Y P Y P Z P Z, इसका लोन पेयर पी वाई, खत्म बात। इसका लोन पेयर पी जेड, तो ये करेंगे। ओ भाई साहब सब होता है तो नहीं होता, double double lone pair, double double lone pair, तो A B A R resonance stabilize. Metallic sodium किसके साथ रिएक्ट करेगा? तो अब आप देखिए ये, ये अपने goc का ही सवाल है, मैंने कहा reaction with sodium, metallic sodium, ये एक टेस्ट भी है, कहीं ना कहीं ये प्रैक्टिकल organic chemistry में यूज भी होता है फॉर अल्कोहल। कि OH का H बहुत एसिडिक होता है compare to sodium. Sodium hydrogen gas निकालता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन देगा, O माइनस बनेगा और H डॉट बनेगा, तो वो मिलके क्या बना लेगा अपने दूसरे मॉलिक्यूल से हाफ मोल टू हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाएगी। एक टेस्ट भी है, तो नॉर्मली किससे रिएक्ट नहीं, अल्कोहल है, हंड्रेड परसेंट रिएक्ट करेगा, एसिड बेस करेगा, रिएक्ट करेगा। ब्यूट टू आइन।
नहीं, इससे रिएक्ट नहीं करेगा। Ethyne acid base, yes sir, acid base करेगा। गैसियस अमोनिया, बिल्कुल अमोनिया के साथ रिएक्ट करेगा, एसिडिक एच है। सर इससे भी तो करता है, आपने सिखाया था ना बर्च रिडक्शन, आई एग्री, मींस का पेपर है, ऑप्शन देख के काम जाया करो। ये तीनों एसिड बेस कर रहे हैं तो वो पूछना चाह रहा है, इससे अच्छा ये पूछता कि कौन हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं करेगा। यहाँ ब्यूट वन आयन होता तो कर जाता, ब्यूट टू आयन है तो एसिड बेस नहीं होगा, आंसर इज डज नॉट में बी आ जाएगा। आप समझ गए बात को? jee mains का पेपर है सर, ये तो रिएक्ट भी तो करता ना, आपने बर्च पढ़ाया था, आई एग्री यार, मैंने क्या बोला, jee mains का पेपर है, उसमें हम साथ में लिक्विड अमोनिया भी लेते हैं, सारे काम होते हैं। इसमें रेजोनेंस नहीं हो रहा, अमाइड वाला पार्ट रेजोनेंस कर रहा होगा, C double bond O N S, इस वाले में बेंजीन वाला पार्ट रेजोनेंस कर रहा होगा, इस वाले में ओ का लोन पेयर रेजोनेंस कर रहा होगा, इस वाले में कोई रेजोनेंस नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पी पाई पी पाई, यहाँ पी पाई मान लेते हैं तो भी यहाँ पी नहीं, तो फिर पी में आएगा ही क्यों, अपना एस पी थ्री में रहेगा, हाइब्रिड ऑर्बिटल में रहेगा, ऐसे रहेगा, तो ये पी ये रेजोनेंस नहीं कर रहा इन तीनों में। सर इसमें ओ एच कहाँ, तो ओ एच कहाँ पूछा है इसने, इसने पूछा है कि कौन सा कंपाउंड रेजोनेंस नहीं कर रहा, तो थोड़ा कि हर सेगमेंट रेजोनेंस करे, बस यहाँ रेजोनेंस हो रहा है, यहाँ रेजोनेंस हो रहा है, यहाँ रेजोनेंस हो रहा है, यहाँ नहीं हो रहा, खत्म बात। तो that's what D will be the correct answer. कौन सा कंपाउंड CO2 लिबरेट, ये भाई बहुत तगड़े क्वेश्चन, CO2 liberation, NaOH में सॉल्युबिलिटी, ये इतने तगड़े सेगमेंट है जिसके लिए आपका नॉलेज लेवल बहुत पार लेवल का होना चाहिए, तब जाके कॉन्फिडेंस और बहुत सब चीजें बूस्ट होती है। कौन सा CO2 लिबरेट करेगा NaHCO3 के साथ, तो इसमें हम बात करते हैं जो लोग, मैंने ऐसा लिखवाया भी है, जो लोग पैरानाइट्रोफेनॉल से ज्यादा एसिडिक होते हैं, दुनिया के वो सारे कंपाउंड ना COH हो एंड ऑल सब चीजें, ये वाला ये तो बेस है, खुद ही बेस है, क्या रिएक्ट करेगा, तुम बेस में बेस आपस में रिएक्ट कर ले, हाँ ये अपना H प्लस दे देगा आराम से, बहुत दे देगा, रिएक्ट करेगा। ये ना रिएक्ट कर रहा अमाइन, अमाइड रिएक्ट ना कर रहा, ये रिएक्ट करेगा H प्लस देगा तो क्या बनाएगा फिर ये H2CO3, जो कि टूट के क्या बना देगा बेटा, H2O प्लस छोटू, और छोटू बनते ही आप बोल सकते हो कि भैया छोटू जो है वो लिबरेट हो गई है, ब्रिस्क एफरवेंस आएगा, बात खत्म हो गई, दैट्स इट। होप आपने समझा हो, ध्यान रखना है सवाल बहुत तगड़े सवाल है सारे। दो इक्कीस का सवाल, कौन सा आरएस करेक्ट नहीं है? तो ये कैसे पहचानते हैं, मेरे को कभी ये समझ नहीं आता कि आरएस सही है कि नहीं, कैसे पहचानते हैं। सबसे पहले देख लेता हूं कि मैं पांच बॉन्ड तो नहीं बन रही, दो तीन चार, एन की फंसाने का तरीका है, एन के प्लस को रेजोनेंस करवाते हैं और बोलते हैं कि बताओ क्या होगा, चार बॉन्ड, चार बॉन्ड, चार बॉन्ड, चार बॉन्ड, मतलब एन वाला केस तो नहीं। इसमें जब भी सवाल आता है ऐसे फंसाते हैं, चार बॉन्ड कर देते हैं, पांच बॉन्ड कर देते हैं इनकी। तो अब क्या ले फिर सर, मैं काम करता हूँ, इन चारों को देखकर समझ में आ रहा है कि स्ट्रक्चर क्या रहा होगा। स्ट्रक्चर रहा होगा ये। तो NO2 कैसा ग्रुप है? विड्रॉइंग ग्रुप है। पहली बात तो इनकी रियलिटी समझाता हूं मैं, बहुत तगड़ी बात समझाता हूं। कई लोग इनकी स्टेबिलिटी कंपेयर करते हैं, अपने ध्यान से सोचते आ जाओ। ये लिया तो यहां पर ये बॉन्ड ऐसे घूमेगी, ये बॉन्ड ऐसे घूमेगी, ये बॉन्ड ऐसे घूमेगी। तो एक बात तो तय है कि flow of electron will be from left to right. तो ये फिक्स है कि ये बॉन्ड ऐसे घूम रही है, मतलब यहां नेगेटिव यहां पॉजिटिव आना चाहिए। पहली बात तो ये आरएससी नहीं है, यहाँ इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव। ये बातें आपको अगर कोई ऐसी बातें करता पाया जाए ना कि प्लस प्लस रिपल्सन होगा, चप्पल मार देना कि भाई साहब फालतू बातें ना कर। मैं कहीं अगर यहाँ एक ओएम लगा दूं ना, ओएम आधे लोग फैल जाएंगे यहीं पे अभी, नेगेटिव बनाया अरे तो बेकार है, लोन पर देगा, अरे कैसे देगा लोन पर, फालतू बातें करते हो। समझो कि लॉजिक क्या है, यहाँ प्लस क्यों नहीं आ सकता कि बॉन्ड ऐसे ही फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन तो ऐसे ही होगा ना। हाँ I agree, अगर ये पार्ट रेजोनेंस किया फिर उल्टा भी हो सकता है, एग्री करता हूँ, पर मैं पहली चॉइस तो ये रखूंगा ये फ्लो ऐसे हो। तो ये कब हुआ होगा, वैसे तो इनका कंट्रीब्यूशन लीस्ट होगा, ने, नेगेटिव पॉजिटिव क्या है ये, ऐसे बॉन्ड कभी टूटती नहीं है, ठीक है, सॉरी क्या बोला, ये सब बन जाएगा। ये वाला ये बॉन्ड तोड़ दी इन्होंने, नेगेटिव पॉजिटिव भी चलेगा। ये वाले में लंबा रेजोनेंस करवा दिया, यहाँ पॉजिटिव है ना, यहाँ पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव रेजोनेंस किया, यहाँ नेगेटिव और ऊपर, तो ये भी सही है। ये वाला तो बिल्कुल ही गलत है, प्लस माइनस नहीं बना सकते। समझ में आया किसी को मैंने क्या किया? आपको ये बात समझनी होगी कैसे डिसाइड किया है। अब समझ में आया बेटा? Not correct RS. हम हल्के बाजे में हाँ ये बन जाएगा, ये नेगेटिव पॉजिटिव सही है, ये ऐसे मत करना, लॉजिक से बनाना। जिसमें एक पाई बॉन्ड है फिर भी इसके मैक्सिमम आरएस बन रहे हैं। CO3 two minus, yes एक पाई बॉन्ड है, O2 SO2 SO3, सीधा ही आंसर आ गया भाई। ये कट गया, ये कट गया, दोनों में आरएस ये कर ही नहीं रहा, कर रहा होगा, उसके तीन आरएस बनेंगे, इक्वल पाई बॉन्ड, आंसर सीधा आ गया। आईओसी का सवाल है, केमिकल बॉन्डिंग का, यहाँ पे भी डाल दिया लोगों ने आरएस goc के साथ। डेंसिटी, ये हेलो हेलो अल्केन हेलो का सवाल है।
डेंसिटी होता है मास पर वॉल्यूम, मास ज्यादा मतलब मोलिकुलर मास कंपेयर करना था। सबसे भयंकर मास डी का, सी का, फिर बी का, ए का, कुछ नहीं है सवाल में, बस मास कंपेयर करना था। Mass. Strongest acid, acid conjugate base बनाओ भैया, कॉन्जुगेट बेस बनाओ, कॉन्जुगेट बेस बनाओ। कुछ ना, एक चीज तो तय है, ये दोनों तो वाहियात है। कार्बन से एच निकाल रहे हो वो भी बिना किसी स्टेबिलिटी के, तो सबसे वाहियात माने जाते हैं ये दोनों। उन दोनों में कौन अच्छा होगा? दोनों में ये वाला दो एरोमेटिसिटी ला रहा है, इसका पीके 15 के आसपास, मतलब इट्स वेरी वेरी एसिडिक कम। मतलब सर इतना कार्बन का हिस्सा आपने कहा गंदा होता है, यहाँ अच्छा कैसे हो गया? आपको याद है ग्रिग्नार्ड भी रिएक्ट कर जा रहा था इससे, क्यों? क्योंकि वो एच तगड़ा एसिडिक हो रहा है because of gaining the aromatic. पहले नॉन था, अब एरो हो गया, इक्विलिब्रियम पे कितना चेंज आ गया, नॉन और एरो में जमीन आसमान का फर्क आ गया, इसलिए ऐसा हुआ। सबसे बढ़िया हो गया ए, हो गया बी, डी। ये तो आपने बोला अच्छा, अरे, अरे भाई एंटी, एंटी एरोमेटिक हो रहा है ना, तो सबसे बढ़िया most acidic. Stability of cation, resonance alpha H. अब आंसर आया ए सबसे बढ़िया, फिर सी, फिर बी, फिर डी। माइनस नहीं लगाया, डबल बॉन्ड पे प्लस, कम खींचे कम, हाँ, थोड़ा कम अनस्टेबल तो है ही है, थोड़ा कम, उस पर तो highly unstable, SP high electronegative atom पे प्लस, आत्मा बाहर आ जाएगी। ए सी बी डी। और क्या पूछा है? Stability A C B D, correct answer. कुछ है नहीं इन सवालों में बहुत ज्यादा मेरे पास। हाँ ये aniline is less basic, aniline is less basic than acetamide. अभी बताया था कि अमाइड तो हमें कभी बेस ही नहीं मानता। एन ने एक बार लोन पेयर दे दिया, एन ने अगर एक बार लोन पेयर दे दिया सीओ को तो फिर ये कुछ ना हो रहा, इसलिए ये तो, ये तो बिल्कुल ही बेकार है। एनिलीन अच्छा है, लेस बेसिक गलत बात है, स्टेटमेंट वन गलत हो गया क्योंकि वो बहुत अच्छा, वो अमाइड है, अमाइड अपना लोन पेयर नहीं देता। Aniline lone pair of electrons on nitrogen is delocalized over benzene ring due to the resonance has less available to a proton. अब देखो दोनों ही गलत हैं वैसे तो, इसमें हल्का सा बात क्या है ना, लिंक करे तो, बाकी इस स्टेटमेंट में कोई गलती नहीं है। इसका लोन पेयर रेजोनेंस कर रहा है इसलिए कम अवेलेबल है, बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन अब वो है कि स्टेटमेंट को फ्रेमिंग कैसे की है, बोथ आर ट्रू गलत बात है, बोथ आर फॉल्स मैं इसका बेस्ट पॉसिबल आंसर दूंगा कि two is true, one is false. है क्या? ये रहा पहले फ्रेमिंग के हिसाब से अगर आप बोले कि इसको इससे कंपेयर करें तो, तो फिर ये less available to proton in compare to amide, that is wrong. हाँ लेस अवेलेबल है क्योंकि लोन पेयर डीलोकलाइज है, इसलिए लोन पेयर कम देगा, एग्री। एच प्लस को कम इलेक्ट्रॉन देगा, एग्री। इससे तो अच्छा है क्योंकि ये तो बिल्कुल नहीं देगा। हाय हाय कितना तगड़ा सवाल था और कितना प्यारा फंसा रखा है इसके अंदर भाई साहब। Hyper conjugation is a permanent effect, तो हमको बचपन से पता है कि तीन ही परमानेंट होते हैं, इंडक्टिव, रेजोनेंस और हाइपर। मैं थक गया। Hyper conjugation in ethyl cation, okay, involves, अच्छा कौन कौन इन्वॉल्व होगा? मैंने कहा था sigma H C, sigma three S, इसका एस है ना, S S P three sigma. क्या पूछा है? Carbon of S P two H one S, one S ये तो सही है, तो ये गलत है, एस पी थ्री आएगा यहाँ, bond with empty two P orbitals, ये सही है, ये step one is true and two is false. किधर है भाई? तो मैं कितना तगड़ा पार्ट है, छोटी सी गलती करवाई, बिल्कुल छोटी सी, ध्यान रखना। ये भगवान फिर से वही आ गया, कौन सा नॉट एरोमेटिक नहीं है? ये भैया ये तो क्वासी ये तो कॉट कॉट नॉन एरोमेटिक याद है। रिंग जब सात या सात से ज्यादा की रिंग हो, सिंगल रिंग हो, अगर वो एंटी एरोमेटिक बन रही हो, वो अपने आप को चेंज कर लेती है नॉन एरोमेटिक। वही यहाँ पे दो दो चार दो छः, सर हमारा तो आंसर आ गया, आप क्या मतलब? नहीं नहीं ऐसा नहीं, दो दो दो, ठीक, दो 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 टेंट। कौन सा कंपाउंड इंटरमोलिकुलर एज बॉन्डिंग करेगा एक सिग्निफिकेंट में? यहां तो नहीं हो सकती, बकवास है, कोई सेंस नहीं। इंट्रा होगी, ये इंटर कर लेगा, ये भी करेगा और ये भी करेगा, दोनों एज बॉन्डिंग करेंगे, बी ओनली। ये में तो है ही नहीं, ये ओएच कर लेता, इसका दूसरा मॉलिक्यूल जुड़ ही नहीं पाएगा, इतने मोटे मोटे ग्रुप लगा दिए जान, इंट्रा करेगा, इंट्रा उसमें रिपल्शन कर लेगा, कुछ ना है। आयुष का सवाल था कौन सा कॉन्जू, देखो कितना बढ़िया सवाल था ये, पता है कहाँ से बताऊं, एग्जांपल ऑफ कॉन्जुगेटेड, ठीक है, रेजोनेंस। इसका मतलब क्या करना है, सवाल पढ़ते ही दिमाग में क्या आया, डाइकीटोन, पहली बात तो डाइकीटोन यहाँ है ही नहीं, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है। कई बार आपको ऐसा लगेगा मैं यहाँ पे ये कर दूं डबल, तो बोला कॉन्जुगेशन हो गया, डाइकीटोन कहाँ है, समझे बात को? यहाँ यहाँ डबल लगा दूं, अरे वाह रेजोनेंस हो रहा है, तो डाइकीटोन कहाँ है, समझे बात को? अब ये डाइकीटोन है लेकिन इसमें रेजोनेंस केवल एक कर रहा है, दूसरा नहीं कर रहा। तो इसका मतलब क्या है? कॉन्जुगेटेड डाइकीटोन। तो लैंग्वेज, ये दोनों आंसर हो सकते हैं, पर इन दोनों आंसर में लैंग्वेज बहुत प्रॉपर नहीं है इसकी। jee mains का पेपर है, मैं मानता भी नहीं कि लोग देंगे कभी लैंग्वेज पर। बी वाले में तो डाइकीटोन है पर रेजोनेंस नहीं हो रहा, इसमें डाइकीटोन है और रेजोनेंस दोनों ही कर रहे हैं। समझे मैं क्या बोल रहा हूँ? इसीलिए C is the correct answer. ये वाला रेजोनेंस कर रहा है, ये डाइकीटोन भी, इन्होंने कहीं नहीं लिखा कि कॉन्जुगेट आपस में होने चाहिए या दोनों रेजोनेंस करने चाहिए, कुछ नहीं लिखा, कॉन्जुगेटेड डाइकीटोन। तो इसका मतलब ये नहीं होता कि दोनों रेजोनेंस कराएं, ठीक है। पर jee mains का पेपर है, बेस्ट पॉसिबल आंसर निकाल। फिर वही आ गया एरोमेटिक। मैं कह रहा हूँ ना एरोमेटिक, आप एक चीज आपको नहीं लग रहा कि एरोमेटिसिटी, एंटी एरोमेटिक, नॉन, इस पर कितने सवाल अनलिमिटेड में पूछे जा रहे हैं, एक ही एक बार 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 बार, दो दो, मुझे लगता है ये तो बार बार पूछा ही जा रहा था ये, ये कंपाउंड दो दो, ये है ट्रोपाइलियम कैटायन, नाम याद करना बिल्कुल याद, दो दो, अच्छा यहाँ पे और यहाँ पे पी पाई नहीं है, दो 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 आठ आठ मतलब एंटी एरोमेटिक, सात की रिंग है तो इट विल बिकम। अब पूछा क्या है, कौन कौन से एरोमेटिक है ए एंड बी, इससे आसान क्या बताऊंगा भाई। <laughs> कौन सा कैटायन मोस्ट स्टेबल है, तो सबसे ज्यादा रेजोनेंस कर, रेजोनेंस कर रहा है डबल बॉन्ड लिख दिया एक बार, दो बार विथ डबल बॉन्ड, ओहो यहाँ प्लस आएगा, हाय हाय, दो बार पहले पाई बॉन्ड से फिर बैक बॉन्डिंग, हाय मजा ही आ गया। ये वाले में प्लस, हाँ भाई साहब तीन बार रेजोनेंस, डबल डबल और दो बार डबल बॉन्ड से रेजोनेंस, एक बार बैक बॉन्डिंग, तो सबसे बढ़िया हो गया आपका डी, हो गया सी या ए, फिर ए।
सबसे बढ़िया most stable will be D. और मैं अच्छा इतना करोगे तो मजा भी, आप सोचो मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूँ, ऐसे आपको भी सोचना है यार क्या दिक्कत है, ऑर्डर निकाल लो, परफेक्शन से मजा तो आएगा कम से कम। कि मैं कुछ सीखा यार, मैंने जो सीखा वो अप्लाई तो किया, ये लिया, फिर वही आ गया एसिडिक स्ट्रेंथ, घूम फिरा के एसिड बेस एसिड बेस ये वो, सवालों का पूछना, हर चीज एक ही चीज पे आके पूछ रही है, acid base negative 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 minus R, क्योंकि और सब बराबर है, आई प्लस आर। भाई साहब मैं तो ये भी नहीं लिखता, आप लिखता हूँ ऐसे, तो सबसे गंदा हो गया डी, कि भाई दे रहा है वो, हमें देना तो है नहीं, लेना था। तो इन तीनों में सब, सबसे बढ़िया लेना ए, बी और सी में कैसे चेक करें सर? माइनस आई कौन आगे आता है, एनओ टू बहुत आगे आता है, एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, पूछा क्या है एसिडिक, ठीक है। तो इतना क्यों बोल रहे हो? क्योंकि भाई साहब कभी पीके पूछे तुम साले एसिडिक का आंसर ले आओ, बात खत्म, फिर तुम बैठ गए सिली मिस्टेक हो गई, सिली मिस्टेक। कौन सा नॉट एरोमेटिक, फिर एरोमेटिक देख लो, एरोमेटिसिटी पे तो भाई ऐसा लग रहा है कि झंडे गाड़ दिए, दो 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 वैकेंट एरोमेटिक, दो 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 एरोमेटिक, ये नहीं होगा फिर दो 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 दो, हाँ, दस एरोमेटिक नॉन एरोमेटिक। याद करो इन दोनों हाइड्रोजन के रिपल्शन के चलते एक बॉन्ड ऊपर एक बॉन्ड नीचे, इस वजह से ये वाला पी, ये वाला पी इस प्लेन में नहीं है, जिस प्लेन में ये पी होंगे उस प्लेन में ये दोनों पी नहीं है, ये अप्रोक्सीमेट ऊपर नीचे हो जाते हैं, इसलिए रेजोनेंस नहीं होता। रेजोनेंस केवल ये कर रहे होते हैं, ये रेजोनेंस, ये सेगमेंट रेजोनेंस कर रहा, इस वजह से ये नॉन एरोमेटिक। कौन सा एरोमेटिक नहीं है? याद करो टेन एन्यूलिन बोलते हैं, टेन एन्यूलिन अकेला ऐसा आपके सिलेबस में जो एरो से नॉन बन जाता है। कौन सा <laughs> कौन सा बेंजीनोइड नहीं है? बेंजीन कहाँ नहीं दिख रहा है ना बी में भाई, यहाँ बेंजीन दिख रही है, बेंजीन टाइप का character, type character, benzene type character यहाँ नहीं है, बात खत्म हो गई, कुछ नहीं है इसमें, क्या ढूंढू सर, हम तो डर गए वहाँ बेंजीनोइड क्या होता है, अरे बेंजीन जैसा नहीं है तो ये भी तो नहीं है, है ना, बेंजीन टाइप का स्ट्रक्चर आरएस बनाओगे तो बन जाएगा एक स्ट्रक्चर, परेशान क्यों होते हो, समझो आपको।
भाई भाई ये सवाल मुझे ऐसा लगा था कि इन्होंने, मुझे कभी उम्मीद थी कि एडवांस पूछेगा ये पार्ट, टेन एनुलिन को एडवांस पूछेगा, ये बात बहुत उम्मीद थी, पर मेंस ने पूछ लिया, मजा यार। ये एच और एच हाईली रिपल कर रहे हैं, इस वजह से ये बिकम्स नॉन प्लेनर। ये क्या बन जाता है? Non planar, that's why it becomes non aromatic. ये तो ठीक है, इन्होंने बना के दे दिया, इज्जत रख ली तुम्हारी, तुम्हारा क्या होता अगर ये तो दो चार छः आठ एक सिंगल रिंग, ये और ये या फिर ये, ये दोनों अपने वो प्लेन से ऊपर उठा लेंगे, टब लाइक स्ट्रक्चर, कॉट, अरे cot cyclooctatetraene, tub tub shape becomes non aromatic by losing the planarity. दो चार छः, six aniline, eight aniline, ten aniline. क्या पूछा है? क्वेश्चन पूछा है six eight and ten are respectively aro, ठीक है भाई लोग, नॉट एरो, सही बात है भाई, एंड एरो, ये गलत है भाई, देखो फंसाया भी इसी में सालों ने, समझ रहे बात को, कितने तेज है भाई। कुछ सवाल तो ऐसे पूछते हैं तो बड़ा मजा आता है। Planarity is one of the requirements of the aromatic system, बिल्कुल सही बात है, उसी से होता सारा काम। प्लेनरिटी प्लस कंटिन्यूअस, ऐसा नहीं कि एक दो पी हो गए फिर छोड़ दिया फिर दूसरी तरह आ गया, कंटिन्यूअस पी है ना। हाँ तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट। ए, ए गलत है और आर सही है, ए गलत है और आर सही, D will be the correct answer. बताया कौन से मार्क्ड एसिड की या एच की एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे कम होगी? क्या पूछा भाई लोग? ले लोएस्ट पी के, एसिडिक स्ट्रेंथ कम नहीं पूछी, लोएस्ट पी के, मोस्ट एसिड। एक काम करें हैं, कॉन्जुगेट एसिड बना ले हुए हैं, अच्छा दिया एच, वरना फंस जाता तुम, ये एच निकालना पड़ता पहले तो, पहले तो ये एच कैसे निकाल ले रहे हो तुम, ये एच कैसे निकाल ले रहे हो, एच तो वो निकलेगा, पहले एसिड का एच है। और इनके सवालों की फ्रेमिंग क्या है कि जो दिया है वो एच बताओ, तो कम जाएगा, ओ का लोन पेयर भी रेजोनेंस कर रहा होगा तो कम जाएगा उधर, भाई साहब मजा ही आ जाएगा तगड़ा, इधर भी और इधर भी, हाय हाय एक्टिव मिथाइलिन, ये वाला जाएगा, बिल्कुल जाएगा, कम जाएगा इसके मुकाबले। यहाँ तो दोनों बार कर रहा है ना, यहाँ वाले में इधर जाएगा पर इधर थोड़ा कम जाएगा, इधर ऑक्सीजन पहले से बोला मैं ऑलरेडी बिजी हूँ, प्लीज डोंट डिस्टर्ब मी। तो सबसे बढ़िया कौन सा हो गया? सी। फिर कौन सा हो गया? डी, ए, बो, बॉम्बे, ओ के साथ रेजोनेंस, फिर आएगा आपका डी। तो इन दोनों में कैसे कंपेयर किया? यहाँ तो बिल्कुल कम करेगा, यहाँ कम से कम इधर तो जाएगा। इसका ऑर्डर आया बेटा।
एसिडिक स्ट्रेंथ का मतलब पीके के चक्कर में गलत मत कर देना। अब पूछा गया लोएस्ट पीके मतलब हाईएस्ट एसिडिक। इतना तमीज से सवाल करोगे तो मजा भी आएगा, कल को इनमें से ऑर्डर पूछ लिया तो भी सही कर लोगे, कुछ भी घुमा के पूछ लिया सही कर लोगे। स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रोंस्टेड बेस, ये ब्रोंस्टेड का होवे है, लोन पेयर देने वाला स्ट्रॉन्गेस्ट बेस बताना है भैया। तुम आ भी गया थोड़ा कम, डी लोकल सुबह बेकार हो गए, ये लोकलाइज। भाई साहब इस क्वेश्चन वो कॉन्सेप्ट, कई सारे बच्चे इसमें ब्रेड रूल लगाएंगे, ब्रेड रूल पर नहीं देगा, अल्ले बेटा अल्ले, क्लास में सौ बार बता चुका हूं, उसके बाद फिर बता रहा हूं। प्लस दिया, ये बना, ये बनने के बाद इसमें चार बॉन्ड है, sp3 है, sp3 है, कोई इज्जत कम नहीं हुई, अभी भी ये एग्जिस्ट करता है। कहीं तो नहीं, नहीं, नहीं देगा प्लस हो जाएगा, प्लस से क्या मतलब है, sp3 है। अब बच्चा फंस जाता है ए और डी में, बहुत ध्यान से सुनना, इसमें यूज हो रहा है अमाइन फ्लिप। अब तो पूरी ओसी पर कम से कम इतना तो पता होगा कि अमाइन फ्लिपिंग क्या होवे है। अमाइन फ्लिपिंग का मतलब होता है एन अम्ब्रेला, देखा अम्ब्रेला, अम्ब्रेला की तरह एन अपना लोन पेयर एक बार ऊपर फ्लिप किया, नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस प्रकार लोन पेयर का ऊपर नीचे होना, फ्लिप होना is known as amine flipping. उससे क्या हुआ तुम सोचो ना, मुझसे क्या पूछते हो, अमोनिया के फ्लिप होने से क्या हुआ, लोन पेयर अवेलेबल कम हुआ या ज्यादा हुआ? ऐसी बात, लोन पेयर लेने गए तो पक गया और पक गया। इसीलिए अमोनिया फ्लिपिंग से बेसिक स्ट्रेंथ काफी हद तक कम हो जाती है, इसीलिए D will be the best base, then A, then B, then तो यहां तो फ्लिपिंग नहीं है, तो यहाँ अवेलेबल ही नहीं है ना, अवेलेबल तो है डी ए बी सी। कहीं ना कहीं आपको ये बात समझ में आई होगी, अमोनिया फ्लिपिंग यहां भी हो रही है, यहां भी हो रही है, लेकिन यहां पर डेंसिटी ज्यादा है तो थोड़ा सा ठीक है, इससे तो अच्छा हुआ। That's it. हाँ, पानी होता तो ये अच्छा रहता इन दोनों में। हाँ? 2023 का सवाल भाई साहब, 2023 के सवाल चालू हो चुके हैं, कहीं ना कहीं अगले 20 मिनट ये 23 के सवाल चलेंगे, ध्यान से करना। Strongest acid, negative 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 negative, minus I, तो सब मेटा पे लगे ना, मेटा पे ऑर्डर क्या आता तो सबसे बढ़िया हो गया ए, खींचेगा खींचेगा देगा, हट, क्या है? एसिड। निकालने को मैं एक सेकंड में इसको बिना सॉल्व के बोल सकता हूँ, ये खींचेगा सबसे बढ़िया। लेकिन ऑर्डर निकालने में फायदा क्या है कि आपके अंदर परफेक्शन आएगा और कुछ नहीं। आप सोचो तेईस में कितने सवाल, दो हज़ार तेईस के अंदर भी ऐसे, अब आपको नहीं लग रहा कि एसिड बेस को कितना इंपॉर्टेंटली करना चाहिए? जिन बच्चों ने नहीं किया उनसे हाथ जोड़ के एसिड बेस वाला कर लेना। एसिडिक स्ट्रेंथ बतानी है, नेगेटिव, पूरा एनसीईआरटी से छापा हुआ सवाल है, टेबल दी हुई थी वो पूरी उठा ली, सीरीज दी हुई थी उठा ली वहां से। तो मैं तो नोट का सवाल है सेम, सबसे बढ़िया हो गया बी। तीन तीन फ्लोरीन खींच रहे हैं, मजा ही आ जाएगा। एक फ्लोरीन खींच रहा है, ठीक है, फिर क्लोरीन माइनस आई का ऑर्डर है, सिंपल माइनस आई का ऑर्डर है। ई तो उल्टा ठूस रहा है, देखा B D C E A क्या पूछा है? डिसेंडिंग है, ई का है, A only both A N C, option गलत हो गया, सॉरी फॉर दैट, ऑप्शन गलत छाप लिया इन्होंने, यहाँ से भी कोई नहीं, चलो एटलीस्ट ऑर्डर लिख लेना, ठीक है ना, ऑर्डर पूछा है तो अपना ऑर्डर कर लें, सब्जेक्टिव मान लें। ये अगली, ठीक है, करेक्ट ऑर्डर ऑफ एसिडिटी। फिर देखो कितना, अभी तीसरा सवाल है एसिडिक स्ट्रेंथ का दो हज़ार तेईस का, कितने सवाल पूछे एसिडिक साला लगता है एसिडिक स्ट्रेंथ उन्होंने ठेका लिया है पूछने का। नेगेटिव, नेगेटिव, वो नहीं, मैं सबसे पहले नेगेटिव बनाता हूँ भाई, कल को पता लगे एक में सीओ मैंने दे दिया, तुम बैठ गए एक में देखा नहीं, ये रहा इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ज्यादा दे रहा है, रेजोनेंस कर रहा है, मजा ही आ जाए, रेजोनेंस कर रहा है, रेजोनेंस। एक चीज तो क्लियर हो गई कि C D and E are better than A and, ठीक है। ऐसे करता हूं मैं भी सवाल, आप भी ऐसे करना। अब सी डी और ई में ये लोन पे ठूस रहा है, बोले साला अनस्टेबल कर रहा है, देना थोड़ी था, ये इलेक्ट्रॉन ले रहा है, मजा ही आ जाएगा और ज्यादा स्टेबलाइज। सबसे बढ़िया हो गया डी एस सी, कम से कम दे तो नहीं रहा, तो क्या ई। अब ए और बी में ये ज्यादा दे रहा है, बेकार, कम दे रहा भाई, यही सब करना है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा दे रहा है, ये कम दे रहा है, ये सब बातें करना और कुछ नहीं है। डी सी, अब पूछा क्या है, एसिडिक या पीके? एसिडिक स्ट्रेंथ, तो डी सी ई ऑप्शन में ही नहीं किसी में क्या, D E C A B, O भाई किसी ऑप्शन में ही नहीं, तो भाई इसका आंसर तो नहीं दे दिया कहीं, बी डी सी ई है, भाई इसको सही कर लेना, सही कर लेना, डोंट वरी। अच्छा चलो अपना ऑर्डर सही है, डोंट वरी, अपना अपना गलत नहीं है, ठीक है, अपना ऑर्डर सही है। लेकिन मान लो यही चार ऑप्शन होते हैं, मान लो यही चार ऑप्शन होते हैं जेई में, तो कौन सा ऑप्शन सही करते हैं? नहीं समझे? मैं आपसे बोल रहा हूँ यही चार ऑप्शन है तुम्हारे जेई में भी। ये दिया होगा, पक्का दिया होगा, ये ऑर्डर दिया होगा, या तो कई बार प्रिंटिंग मिस्टेक हो जाती है, लेकिन अगर यही ऑर्डर होता तुम्हारे jee mains के अंदर तो क्या करते हैं सोचो। डी सी ए बी ये मारता, डी सी ई क्यों मारा, ये आंसर मारता अगर एक टिक करना होता तो, अगर एक टिक करना होता लफड़ा ई और सी में, ठीक है इन्होंने मान लिया ये बेवकूफ लोग हैं, इन्होंने कुछ भी कर दिया होगा, बाकी एक्चुअल तो जेई ने दिया था, मुझे याद है, सही दिया था। कंपाउंड विद द हाई, एक्चुअली सवाल आया था AgNO3 पे, मैंने चेंज किया कल क्योंकि उसमें प्रिंटिंग मिस्टेक थी, इसमें भी AgNO3, तो कौन इनमें से फास्टेस्ट रिएक्ट करेगा, AgX, AgBr, तो कौन बनाएगा फास्टेस्ट? तो वही कैटायन की स्टेबिलिटी है, मैंने पहले ही कहा ये बॉन्ड तो टूटेगी ही नहीं क्योंकि पार्शियल डबल बॉन्ड के चलते ये बॉन्ड कभी ब्रेक नहीं होगी। ये बॉन्ड आराम से टूट जाएगी, ये बॉन्ड भी टूट जाएगी। ओ हो भाई साहब, एरोमेटिक सबसे बढ़िया हो गया। तो सबसे फास्टेस्ट टूटेगी तो सी सबसे फास्टेस्ट टूटेगी, और डायपोल भी इसी का आएगा, नेगेटिव पॉजिटिव, डायपोल का भी सेम ही सवाल है। फिर आएगा डी, क्योंकि सर डी में बेंजीन से रेजोनेंस ये भी कर रहा है वो भी कर रहा है, क्योंकि वहां भी रेजोनेंस होगा, लंबा रेजोनेंस होगा। डी में थोड़ा पाई से भी रेजोनेंस कर रहा है, डबल से भी रेजोनेंस कर रहा है। सी डी बी है, तो C is the fastest, highest dipole moment, D फिर ए, सेम आंसर है। ये भाई साहब स्क्वायरिक एसिड का सवाल पूछा, नोट्स का सवाल, डीपीपी का सवाल था, सेम सवाल डीपी में देता हूं कि दो इक्विवेलेंट दिए हैं, स्क्वायरिक एसिड है ये, A is known as squaric acid, ये करवाया। सबसे बड़े फायदे, वाई स्क्वायरिक एसिड है सो हाई एसिडिक स्ट्रेंथ क्यों होती है, तो अपन ने बता भी रखा है। ये बना ओ माइनस, ये बना O, ये नेगेटिव रेजोनेंस करता है तो नेगेटिव रेजोनेंस करते हुए यहां आएगा, जैसे ही वहां जाएगा, एक बार एक बना रहा हूं केवल, डबल बॉन्ड बना, डबल यहां आया और ओ माइनस, यहाँ क्या बच गया, डबल बॉन्ड माइनस। तुम खुद देख लो, ऐसा लग रहा है इसको घुमा के ऐसे लिखा हुआ है। तो इसमें चार इक्विवेलेंट आरएस बनेंगे, ये वाले, ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, four equivalent, B have four equivalent RS. इसी के चलते इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा होती है। अगर इसका सेम एक कंपाउंड बनाऊं, एक सवाल करवाता हूं ये वाला, ये और तगड़ा एसिडिक इससे, ये और तगड़ा इससे, क्यों? यहाँ पे चार इक्विवेलेंट है, यहाँ पे दोनों एच निकालोगे पाँच इक्विवेलेंट बनेंगे, दो माइनस दो माइनस दो माइनस दो माइनस दो माइनस, पाँच इक्विवेलेंट। इसलिए ऐसा ऐसा छह का भी बन सकता है, चार पाँच छह। तो इस प्रकार ये स्क्वायरिक एसिड हमारे सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। मैंने आपको ये भी बता रखा है कि N H C O three से भी सोल्यूबल है ये, क्योंकि बहुत तो तगड़ा एसिड होता है ये। कंपाउंड बी इज एरोमेटिक, वो तो है ही, पहले भी था क्वासी एरोमेटिक, याद है? Negative, negative, quasi aromatic. The completion of above reaction is very slow, very very wrong, बहुत फास्ट होगा और नॉट रिएक्शन करेगी, भागेगी। ए शोज टोटोमेरिज्म, क्या ए टोटोमराइज कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। ये आपस, ये आपस में करता ही है, है वो अभी ये क्लास के अंदर। हाँ, इसकी इनोल फॉर्म ज्यादा स्टेबलाइज है इस तीन कीटो वाले से, क्योंकि वो arrow. The bond length between CC in compound B are found to be same, बिल्कुल सत्य है। और कितनी है वो भी निकाल लेता हूं। क्यों सर ऐसा क्यों हो रहा है? चार इक्विवेलेंट आरएस है इसलिए। अब आप देखिए एक पाई बॉन्ड है क्योंकि पाँच बॉन्ड में शेयर, एक तरह से मैं आप, आपने ये किया होगा ना, बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए किया नहीं किया क्या? Number of bonds upon total number of RS, ऐसा कुछ किया होगा। नंबर ऑफ बॉन्ड दो तीन चार पांच, फाइव बाय चार equivalent RS, number of bonds दो तीन चार पांच, ये पांच बॉन्ड चार आरएस में डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसका बॉन्ड ऑर्डर हो गया। और सीसीओ का निकालो, सीओ का वो भी तो चार बराबर है। सीओ कितनी है? दो दो चार पांच और छह, छह बॉन्ड चार आरएस में डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये हो गया आपका थ्री बाई टू फाइव, आ गया वन पॉइंट टू फाइव। अब सर अगली बार हो सकता है ये पूछ ले किसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा है, समझ रहे बात को? ये बॉन्ड ऑर्डर है। आपसे इस प्रकार के सवाल भी पूछे जा सकते हैं कि बताओ एरोमेटिक बन रहा है, कितना आरएस बनेंगे इक्विवेलेंट। अभी तो केवल चार सवाल पूछे हैं अलग अलग, चार सवाल और नए पूछ सकता है। तो आप समझिए ये सब आपको आना बहुत जरूरी है, इसीलिए मैं इतना धीरे धीरे समझा रहा हूँ। ए सी डी इस लेवल का सवाल भी जेई में आया है, तो कहीं ना कहीं आपको ये बात समझनी होगी कि एसिडिक स्ट्रेंथ का पार्ट और बेसिक स्ट्रेंथ का पार्ट कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे जेई सिलेबस के लिए। हाईएस्ट डायपोल मोमेंट, तो प्लस माइनस कहाँ मैक्सिमम बन रहा है, यहाँ तो नहीं बनाएंगे। अगर आपने प्लस माइनस बनाया तो ये एंटी एरोमेटिक बन जाएगी और ये एरोमेटिक बन जाएगी, उल्टा किया तो वो एंटी और ये एरो बन जाएगी, तो ये तो नहीं करेंगे। हाईएस्ट तो यहाँ तो डायपोल ही नहीं आएगा, नॉन एरोमेटिक। यहाँ पर भी टूटने का कोई फायदा नहीं है, यहाँ टूटने का, यहाँ टूटने का फायदा है। ये सवाल आप समझ गए होंगे, it's question of quasi aromaticity. यहाँ नेगेटिव आएगा, यहाँ पॉजिटिव आएगा, तो उससे फायदा होने वाला है तगड़ा वाला।
Aromaticity, aromaticity, dipole moment आ रहा है यहाँ से यहाँ, छोटी रिंग से बड़ी। ऐसे सवाल मैंने क्लास में करवाए कि which of the following, in which of the following compound dipole moment is from smaller ring to larger ring, smaller to larger जाएगा। मैं A is the correct, highest dipole moment होगा। समझ रहे हो सवाल वापस वही घूम फिर के एरोमेटिसिटी, इन्हीं सवाल आए जा रहे हैं, आए जा रहे हैं, जिसकी कोई लिमिट नहीं है। और आप जितना शिद्दत से करेंगे उतना आप फायदे में रहेंगे। ट्रोपोलोन भूल गए मास्टर, एक हिदायत दे रहा हूँ, बहुत एक राय दे रहा हूँ। ट्रोपोलोन ये कहाँ दिया है सर? एनसीईआरटी ग्यारहवीं क्लास की कॉमन नेम में दिया हुआ है ट्रोपोलोन। सीरियसली कह रहा हूँ, ढंग से कर लो, वरना मैं मास्टर ये तो कम आता है मुझको, मैं थोड़ा सा कम समझ पाया हूँ मास्टर, है? वरना तो बैठ के रोते रहना, अपने को क्या है, समझ गए। Tropolone is an is aromatic compound. NCERT खोलेंगे, एनसीईआरटी में ये दिया हुआ है, और आपको इससे भी हिंट मिल जाएगा कि ट्रोपाइलियम कैटायन का होवे है। क्लास में बता रखा है ट्रोपाइलियम कैटायन क्या होवे, ये होवे ट्रोपाइलियम कैटायन, सात की रिंग, यहाँ प्लस चार्ज, यहाँ ट्रोपोलोन कीटोन, ये होवे ट्रोपोलोन, ये होता है ट्रोपोन, इसको बोलते हैं ट्रोपोन, ट्रोपोलोन इसको बोलते हैं। Aromatic compound has eight pi electron. पहली बात तो आठ पाई इलेक्ट्रॉन है, दो दो चार दो छह दो आठ, ये बात सत्य है। एरोमेटिक लेकिन आठ की वजह से नहीं है, ऐसा लिखा नहीं कि आठ की वजह से एरोमेटिक हुआ, एरोमेटिक है, हाँ है, दो दो negative positive, quasi aromatic, aromatic, aromatic है, हाँ। अगर यहां लिखा होता tropolone is an aromatic compound due to eight pi electrons, wrong, ये गलत होता। एरो, एरोमेटिक आठ की वजह से नहीं है, एरोमेटिक है और आठ इलेक्ट्रॉन से पाई, दो दो चार दो छह और ये दो आठ, एक पाई, चार पाई बॉन्ड है। It, it electrons of CO groups in tropolone involved in aromaticity. है सत्य। CO ग्रुप के पाई इलेक्ट्रॉन्स एरोमेटिसिटी, वो तो टूट के नेगेटिव इलेक्ट्रॉन तो ओ ले गया ना, ओ के नेगेटिव से क्या मतलब है, हमें तो दो चार छह ये खाली है, इसकी उसके पाई इलेक्ट्रॉन से हमें कोई मतलब नहीं है, वो एरोमेटिसिटी इन्वॉल्व नहीं है। Bombay is the correct answer. समझ रहे हैं लेवल ऑफ द क्वेश्चन कितना तगड़ा था। फिर सवाल कहीं ना कहीं एरोमेटिसिटी पे आके ही अटका, अल्टीमेटली सवाल एरोमेटिसिटी पे आके ही अटका। तो भाई साहब एरोमेटिसिटी ही पूछी गई अल्टीमेटली। शायद आपको मेरी बात समझ में आई हो। एक सेकंड पानी पी लो भाई।
ऑर्डर ऑफ एसिड, फिर से एसिड बेस, भाई साहब एसिड बेस ऐसा लगा जैसे इनके घर के ही सवाल हैं, पूछे ही जा रहे हैं, पूछे ही जा रहे हैं, रुक भी ना। सीधा डिस्टेंस का क्वेश्चन था, बिना सोचे डिस्टेंस पास दूर खत्म बात। ये सबसे बढ़िया, फिर सी ए सी बी, ए बी सी बी तो भाई इलेक्ट्रॉन दे रहा है, बेकार ना, खींच रहा है, दे रहा है, खींच रहा है, तो क्लियर हो गया A C B. Fluoro is a strong, अब देखो बच्चा क्या सोचता है, ऑर्डर सी ए बी, क्यों एफ जा खींचेगा, दूर है बहुत वो। F is a stronger electron withdrawing group than chloro group, बिल्कुल सही बात है। ये ए गलत है क्योंकि ऑर्डर गलत है, तो क्या आंसर आएगा भाई, A is false, R is true, yes this is the correct. चारों में आर एस की स्टेबिलिटी का ऑर्डर बताना है कि आर एस की स्टेबिलिटी का ऑर्डर कहाँ हो गए है, तो क्या हो है, पहले तो इनको जोड़ लेता हूं मैं। ऐसा ऐसे सवाल आप क्या करते हो, मैं सबसे पहले भाई ये करता हूं, सी एच ओ लिखा, ये ये ये। अब मुझे एक चीज तो क्लियर है कि इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो जो है यहां से शुरू होते हुए यहां तक जाएगा, वहां से शुरू होके यहां तक जाएगा, तो ये पाई बॉन्ड ऐसे और ऐसे घूमेगी, यहां नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव होना ये चाहिए। अब ये पॉजिटिव तो बिल्कुल ही गलत है, ये तो वाहियात है, और इसको रेजोनेंस करवा के ये बनवा रहे हो तो और ही गंदा कर दिया तुमने काम। तो ये तो हाईली तो पॉसिबल नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल भी मतलब ये तो पॉसिबल नहीं है, तो इसमें और कम पॉसिबल है, ये दोनों बेकार हो गए। ये दोनों ठीक है, नेगेटिव नेगेटिव ठीक है, यहाँ पे बैक बॉन्डिंग होने के कारण ऑक्टेट कंप्लीट है। फिर एन पे प्लस सी बाहर में गया, पहले ऑक्टेट सबसे पहले क्या देखते हैं, आर एस की स्टेबिलिटी के लिए सबसे पहले देखते हैं ऑक्टेट, ऑक्टेट के बाद देखते हैं आपका न्यूट्रल आयनिक, तीसरा देखते हैं नेगेटिव आस्पेंशन, तो चौथा बोलते हैं पॉजिटिव नेगेटिव पास पास, पांचवा बोलते हैं आपका प्राइस रूल। ये रूल ध्यान रखना। ये दोनों लिए ऑक्टेट कंप्लीट है तो डी सबसे बढ़िया, डी के बाद आएगा बी, फिर आएगा ए, फिर आएगा सी, डी बी ए।
किसी ऑप्शन में है क्या? क्या बोला? इंक्रीजिंग ऑर्डर, तो डी जब सी ए बी डी आंसर होगा, सी ए बी डी ऐसे ये रहा। अच्छा एक चीज और, ये क्वेश्चन जब जेई में आया तो उन्होंने बोनस नहीं दिया, उन्होंने गलत दिया था, किसी ऑप्शन में था ही नहीं है। D B S C best possible चुनना था, आपको थॉट प्रोसेस सोच के आंसर लगाना था, पर ठीक है ऐसे सवाल आ, आते नहीं है, यही ऐसा काम करता नहीं है, एडवांस मेंस है तो कभी कुछ दिया, बाकी आंसर डी बी एस सी, और क्योंकि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, वो पे प्लस इस जन्म में नहीं आ सकता, ये बेकार है। तो D B A C is the increasing order था, D B A C is the correct answer. तो आगरा मैंने आपके लिए सही कर दिया ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। आप देखिए कितने सवाल 2023 में आरएस की स्टेबिलिटी का एक सवाल आया, बाकी मैक्सिमम सवाल 90% का सवाल केवल एसिडिक स्ट्रेंथ का। तो आप समझिए एसिडिक स्ट्रेंथ बेसिक स्ट्रेंथ आपके लिए, हाँ मैं तुम, तुम्हारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, सोचिएगा इस बात को। Benzene is more stable than hypothetical cyclohexatriene. तो मतलब कोई गधा भी बोल देगा कि सर ठीक है, एक तो आप लिख रहे हो हाइपोथेटिकल तो वैसे ही खत्म हो गया, तो चीज एग्जिस्ट नहीं करती उससे तो उससे तो हम, हम बढ़िया ही हैं। <laughs> मतलब मुझसे बोले कि मैं हूँ एक विजुअल में एक, एक हाइपोथेटिकल कैटरीना कैफ है, उससे हम, हम बढ़िया है भाई, वो तो रियल थोड़ी हाइपोथेटिकल बोल रहे हो, नकली चीज से तो असली अच्छी होगी ना भाई। बोला कि नहीं सर फिर भी नकली, पागल। The delocalized pi electron cloud is attracted more strongly by nucleus of carbon atom. ये क्या लिखा है मास्टर? The delocalized pi electron cloud is attracted more strongly by nucleus of carbon. वो ये बोल रहा है कि ये रेजोनेंस करने की वजह से ये जो पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है ये ज्यादा अच्छे से अट्रैक्शन करेंगे, ये ज्यादा अच्छे से देखते से वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गया। हाँ ठीक है, इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, यस सर। वो ये बोलना चाह रहा है कि साइक्लोहेक्साट्राइन में जो सिंपल ये है double bond double bond double bond, इससे लाख गुना अच्छा डीलोकलाइजेशन है। दैट्स इट, ठीक बात है भाई, C is the correct answer. फिर से वही बेसिक स्ट्रेंथ, फिर से वही एसिडिक स्ट्रेंथ। एसिडिक स्ट्रेंथ में कौन जल्दी से डी प्रोटोनेशन, एच प्लस कौन जल्दी निकाल देगा, एसिडिक स्ट्रेंथ पूछी है। फिर से वही से देखो आप कितना सही सवाल है, वापस अपन ने किया हुआ सवाल है, सेम सवाल किया अपन ने टोटोमेरिज्म में, सेम सवाल बिल्कुल सेम। ये दोनों तरफ रेजोनेंस करेगा, ये एक तरफ, ये दोनों तरफ कम जाएगा बिकॉज ये बोल रहा है मैं बिजी हूँ, ऑक्सीजन पहले मैं बिजी हूँ ऑलरेडी, यहाँ एक जाएगा, यहाँ फिर भी इस तरफ तो अच्छे से जाएगा कम से कम। सबसे बढ़िया हो गया ए, फिर हो गया सी, फिर हो गया बी। आपको मैंने इनके इनॉल भी बताया है, 76%, 8%, ten to power minus seven percent. तो क्यों होता है ऐसा? कि वही एच की सेम लॉजिक है, एसिडिक स्ट्रेंथ वाली बात है, ए सी बी, बस उसको पूछने का लॉजिक है। Undergo most readily A only, both A and C is wrong. तो मैं ए मारूं या बोथ ए? अब आप समझिए ये सवाल कहीं ना कहीं उसका हो गया टोटोमिज्म का, ए वाला बहुत जल्दी निकल जाएगा, बी और सी आसानी से नहीं निकलेंगे।
भाई साहब फिर देखो मैंने कहा ना आपको, फिर आ गया बेसिक, इस साल भी पूछेगा, इस साल भी बेसिक स्ट्रेंथ इन वाटर पूछा ही जाएगा, देख लेना। In case of methyl substituted amines, तो एमई वाले केस में क्या होगा, two one three, two one three ammonia. यो ये ना, ये कहाँ होता, इथाइल होता, तो टू थ्री वन, तो अमोनिया लास्ट में आएगा, ऑब्वियस सी बात है, अमोनिया लो मैच द लिस्ट क्या है सर, ये क्या है लिस्ट टू में क्या है, लिखा ही नहीं कुछ भी, लिखना चाहिए था। पीकेबी है, पीकेबी एनिलीन पहले बना, बहुत अच्छा सवाल है, सेम सवाल मैंने नोट्स पर कराया हुआ है, भगवान कसम मैंने लास्ट ईयर भी कराया, आने से पहले भी करा दिया मैंने। इथेनामाइन, क्योंकि ये एनसीईआरटी का डाटा है, मैंने वहीं से पूरा एक टेबल बनवाई थी। N ethyl ethanamine, E T N H E T E T E T E T. अभी अगर पानी के अंदर है, कहाँ है कुछ लिखा नहीं है, चेक करते हैं अपन, एक काम करते हैं दोनों ऑर्डर निकालते हैं। सबसे वाहियात तो ए होगा क्योंकि ए डी लोकलाइज है, इतना लोकलाइज है। सबसे गंदा वाला, सबसे गंदा बेस है तो पी के भी हाईएस्ट होगा नाइन पॉइंट तीन नंबर, ठीक है, ए का तीन हो गया। अब वैसे तो आंसर देख लो, ये तीनों महल है, हट ये दिया। अब एक लॉजिकल अप्रोच, अगर पानी में मान के चले वाटर के अंदर, वाटर में आंसर क्या आएगा इथाइल केस में टू थ्री वन, तो टू वाला सबसे ज्यादा बेसिक है तो लीस्ट होगा। एक अगर हम एक वो माने है ना, देखो मैं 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 लिख देता हूँ, ए का तीन हो गया, थ्री थ्री थ्री, ठीक है, मोस्ट बेसिक है, मोस्ट बेसिक है तो लीस्ट होगा पीकेबी, पीकेबी लीस्ट कौन सा है थ्री पॉइंट जीरो, टू हो गया। इन दोनों में टू थ्री वन, तो थ्री वाला अच्छा होगा, इसका थोड़ा कम होगा, थ्री से थ्री पॉइंट टू फाइव होगा, वन ये हो जाएगा, ठीक है। मैंने एक, एक वो मान के चला, अगर ये कहाँ माना मैंने वाटर में, ये कहाँ माना मैंने पानी में, क्या ये किसी आंसर में दिया है तीन चार दो एक, ये रहा ये आंसर आ गया। अगर वो, वो मानते तो, वो मानते तो ये तो तीन है था, ये आती नहीं आता, ये क्या आता, एक सिंपल मानते तो ये मोस्ट बेसिक होता, इसका होता तीन, इसका होता ये वाला, ये टू, फिर आता ये वाला फाइव, ये आता बी वाला तब भी फोर ही आता ना, हाँ सबसे कम ही होता ये। थ्री फोर वन टू भी है क्या कहीं पे, देख लो, थ्री फोर वन टू कहीं नहीं है। समझ मेरी बात को सर, तो आपने कहीं पानी लिखा नहीं है, मैंने दोनों लिखा, थ्री फोर वन टू नहीं है, ये देखो थ्री टू आ गया गलत है, थ्री टू गलत है, थ्री फोर टू। मैं आपको कहीं ना कहीं आप में अगर थोड़ी समझ होगी तो आप कर ले जाएंगे। इसमें हमें करना क्या है, तो three four two one is the correct है।
आगे चलें, तो एक दो तीन चार पाँच सवाल और हैं। jee mains समझे? अब ईमानदारी से करो बे, जीत जाओगे, वरना बैठ के रोना ही। इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ पीके, पीके भाई पीके ऑर्डर पूछा है और बोला कि इंक्रीजिंग ऑर्डर, ऑर्डर बताना है। अपन एक काम करते हैं, अपन मोस्ट का कर देते हैं। टू फोर डाइनाइट्रोफिनॉल तगड़ा एसिड, फोर नाइट्रोफिनॉल थोड़ा कम, टू फोर फाइव ट्राई मिथाइल बहुत ही गंदा, सब दे रहे होंगे फिनॉल, ठीक है। तो ऑर्डर हो जाएगा आपका A P D, that is your, और ये क्वेश्चन बोनस मान लें। बोनस तो क्या है, मतलब आप एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, पी के पूछा है, सी डी बी ए, दैट्स अब जो पूछा होगा अपन कर लेंगे। चलिए, मतलब ठीक है, अपन मान लेते हैं। ये भाई बहुत कंट्रोवर्शियल सवाल था और ये मैक्सिमम लोगों ने गलत भी किया। मैं देख रहा था ऑनलाइन में जब क्वेश्चंस आ रहे थे तो मैक्सिमम लोगों ने आने के बाद सवाल को गलत सॉल्व, बहुत दुख हुआ, गलत सॉल्व किया, लेकिन बुरा लगा, बुरा तो लगा। सबसे बढ़िया एच सी होगा। एच सी के बाद डी सबसे अच्छा होगा बिकॉज डी वाला नेगेटिव इधर भी रेजोनेंस करेगा और सी ओ के साथ भी रेजोनेंस करेगा। ए और बी में ए अच्छा होगा कि बी वाले में एक लोचा है, नेगेटिव इधर रेजोनेंस करेगा, इधर नहीं जाएगा, ट्रिपल बॉन्ड पे नहीं जाता, बहुत कम जाता है। ये बात मैंने कही भी थी, मैंने कहा यार ये होना चाहिए। तो इत्तेफाक से जब jee mains का सवाल आया, jee mains ने यही ऑर्डर दिया, मजा आ गया देखकर, ऐसा अच्छा is the correct answer. The most stable carbocation, the most stable carbocation भैया दो रेजोनेंस लिख लो ना, ऐसे क्या शर्म आती है अपने को, अपने को क्या है कि शर्म भाई। यहाँ देखो भाई लोग, इसके साथ भी, इसके साथ भी यहाँ प्लस आएगा, इनके साथ बैक बॉन्डिंग भी तीन बार, डबल डबल बैक बॉन्डिंग, यहाँ पर यहाँ प्लस, यहाँ सबसे ज्यादा स्टेबलाइज है C is most stable cation because of the back bonding. देखो इतना तमीज से कर लोगे तो जीत जाओगे, हवा बाजी में करोगे ना, कुछ ना हो रहा उससे, ना होता सीरियसली। क्या The second last question of 2030. The correct order of pK values of the following compounds is following compounds is, ये पीके वैल्यूज बतानी है आपको इनमें से। अब देखो पीके वैल्यू का ऑर्डर बताना भाई, अपन पहले एसिडिक स्ट्रेंथ निकाल लें अपन, अपन बहुत सेफ आदमी है। सबसे शानदार एसिडिक कौन सा होगा? NO2 है। ये दोनों गंदे हैं, दे रहे हैं, प्लस आर से दे रहा है, ये प्लस एच से दे रहा है। बढ़िया हो गया ए, कम से कम दे तो ना रहा। बी और डी में ज्यादा अच्छा कौन है? डी वाला, क्योंकि हाइपर से दे रहा है तो थोड़ा कम दे रहा होगा, तो ठूस रहा होगा और गंदा कर रहा होगा। तो ऐसे ही करते हैं सवाल, मैंने हर सवाल आप देख लो ऐसे ही किया आज की क्लास में। सी ए डी बी, ये किसका ऑर्डर हुआ? देखो अब यहाँ बच्चा एकदम से कूदने लगता है, हाँ आंसर आ गया एसिडिक स्ट्रेंथ। अब पूछा क्या है? पी के, लो उल्टा करना भूल जा, ये गलती मत करना एग्जाम में, पहले ही बोल रहा हूँ। बी डी ए सी कहाँ है? बी डी ए सी भाई देख लो, तो तुम जैसों के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। ये एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, ये पी के का, बॉम्बे इज द करेक्ट। ये बहुत क्लासिक सवाल था, ये कोई पढ़ाता भी नहीं था पहले तो, कसम से। मैं तो मैं तो मैं तो सब सवाल दे रखे हैं कम से कम भर भर के, लास्ट टू लास्ट ईयर प्रहार में भी। सर ये बात समझ नहीं आती, ये कोल्ड और हॉट का क्या सीन है? नॉट हॉट में नहीं हो रहा, कोल्ड में हो रहा है, ये समझ नहीं आ रहा सर नॉट कोल्ड में नहीं है हॉट में है, ये क्या होता है? तो कोल्ड में कौन से सॉल्यूबल होते हैं? कोल्ड एनएओएच में वो लोग सॉल्यूबल होते हैं जो रिएक्ट करके, जो एसिड बेस करे और सॉल्ट बना ले। दुनिया के वो सारे कंपाउंड कोल्ड में, जहां किसी फोर्स की, क्यों सर कोल्ड हॉट में ऐसा क्या है? एक में एनर्जी है, एक में एनर्जी नहीं है, तो बिना एनर्जी के रिएक्शन मतलब एसिड बेस, बहुत एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, इसलिए ऐसे कंपाउंड जो एसिड बेस कर ले और सॉल्ट बना ले वो कोल्ड में सोल्यूबल है। हॉट में कौन से होंगे? तो हॉट मतलब तो एनएओएच डेल्टा हो गया। अब दुनिया की कोई भी कैनिजारो करा लो, अब ऐसे नहीं करवा लो, दुनिया की कोई भी रिएक्शन करे और सॉल्ट बना ले, सिग्मा स्टार पाई स्टार जो भी करे वो करा ले, समझ में आपको? अब ये एसिड बेस करेगा, ये कोल्ड में सोल्यूबल है, ये एस्टर है, एसिड बेस नहीं करेगा, पाई स्टार पर अटैक करके निकाल देगा, सॉल्ट बना लेगा, यस ऐसे नहीं करेगा ये, ये हॉट में सोल्यूबल, कोल्ड में नहीं है। कोल्ड में एसिड बेस, कोल्ड वाले कौन से होंगे? एसिड, ये फिनॉल है, ये कोल्ड में है, ये फिनॉल है, ये कोल्ड में है, ये ये ना कोल्ड में है ना हॉट में है, कोई रिएक्शन ना करेगा कोई भी। यहाँ सीओ था, सॉरी नो था, ये वाला अटैक करके इसको निकाल देगा, एस्टर बना, ये है, ये आपको ऐसे नहीं करेगा, ये भी।
हॉट में है, ये हो गया, ये नो कुछ नहीं करेगा। ये वाला, ये वाला, ये भी अटैक करके डाल देगा। अगर यहाँ ओनली डबल बॉन्ड है, ऑक्सीजन नहीं है, फिर ये आंसर नहीं हो। अगर ये मान ले, चलो मैंने आपको मान लिया ये यही दिया तो दिख गया वो वाला, ये वाला ऐसे नहीं कर लेगा, हॉट में सॉल्यूबल है। ये वाला कुछ ना करेगा, नो रिएक्शन। तो आपका इनमें से जो कोल्ड वाले तो हैं एक दो, कोल्ड वाले तो एक दो तीन है, हॉट वाले एक दो तीन चार पांच हैं। अब जो हॉट में है वो पांच है, जो कोल्ड में है वो तीन है, एक दो तीन। जो कोल्ड में नहीं है केवल हॉट में है वो है आपके पास दो, ये दोनों बस। क्यों समझा नहीं सर, ये कोल्ड में नहीं है ना दोनों, ये पांचों क्यों गिने सर? हॉट में तो जब जब कोल्ड में निकल रहा है तो हॉट में तो निकलेगा ही। क्या ये कंपाउंड हॉट में नहीं है? हॉट में तो है ही है ना, कोल्ड में है तो हॉट में तो है ही है। हमें बोला कोल्ड में will not dissolve in cold but dissolve in hot NaOH। तो मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, नहीं, इसमें इसमें भी लोचा हो गया, एक, एक, एक लोचा है, will not cold NaHCO3 भी आ गया बीच में। ओ भाई साहब, ये वाला कोल्ड भाई साहब फंस गए यहाँ पे। ये कोल्ड NaOH में है, कोल्ड NaHCO3 में है, ये कोल्ड NaHCO3 में नहीं है, कोल्ड NaOH में है, ये कोल्ड NaOH में है, कोल्ड NaHCO3 में नहीं। भाई तो बहुत भारी सवाल हो जाता है ये सवाल, jee mains का सवाल है। सिंपल सवाल ये था कि हॉट में सॉल्यूबल है, कोल्ड में नहीं है, मतलब हमें एसिड बेस नहीं होनी चाहिए। दैट्स इट। आई होप आप सभी को आया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा। अगले बार जो है नेक्स्ट टर्न पे ये हुआ, मैं आपके साथ अब है ना ये पूरा का पूरा jee mains का पार्ट कवर होता है। पिछले इतने सारे सालों के सवाल जो है वो सब के सब कवर हो जाते हैं। तो <coughs> दैट इज द, सर आप इसमें एडवांस क्यों नहीं लाए? एडवांस लाऊंगा, एडवांस भी लाऊंगा, डोंट वरी, एडवांस लाया था मैं। यहाँ देखिए हमारे jee mains के सारे all questions are covered, all questions are covered, JEE mains के सारे क्वेश्चन कवर होते हैं 2023 तक। अब बात रहती है एडवांस की, तो ये ढाई घंटे का लेक्चर हुआ, मैं नहीं चाह रहा था इससे बड़ा लेक्चर करना, तो कहीं ना कहीं ये कंप्लीट होता है। मैं आपको एडवांस का भी कहीं ना कहीं आप इसको कर लेंगे, है ना, कर लेंगे टाइम पे। लेकिन हाँ, अगले टर्न पे जब हम मिलेंगे we will start with the Isomerism, we will start with the isomerism. Isomerism की बात करें तो आइसोमेरिज्म सर हमें क्या करना है, कौन सा आइसोमेरिज्म इंक्लूड होगा, सारे के सारे आइसोमेरिज्म इसमें आ जाएंगे और आपको सारे आइसोमेरिज्म अच्छे से करने भी हैं। You must have to complete all the isomerism, GI, OI, structural और conformation. Please complete it and we will start the PYQs. And इसमें हम आईआईटी के सवाल भी करेंगे। एक काम करता हूं मैं आपको, मैं आपको इस बार goc के एडवांस के PYQs भी आइसोमेरिज्म के साथ अपडेट कर दूंगा, ऐड कर दूंगा, तो आप वो भी कर लेना। बस इतना मैं आपके लिए कर सकता हूं कि हम एक काम करेंगे, मैं आपको goc के एडवांस के PYQs भी ऐड कर रहा हूं, आपके उसमें आइसोमेरिज्म वाले में ऐड कर दूंगा, अगले वाले में, अब वहां भी कंप्लीट हो जाएगा। बस आज इतना goc किया, इससे क्या सीखा, क्या सीखा द आज की क्लास के हमने क्या सीखा, क्या क्या टॉपिक हमारे लिए बहुत जरूरी है, एसिड बेस एंड तीसरा एरोमेटिसिटी। कहीं ना कहीं आपका मन भी अंदर से ये बोल रहा होगा कि 90, more than 90%, more than 90% question are from this topic. समझ में आया? तो अब आपको ये समराइज है कि अच्छा, मतलब मुझसे अगर नहीं हुए तो मैं जाकर नोट्स वापस देखूं, क्लास वापस देख लूं एक टॉपिक। तो अब पता है, मैं ये बात अभी, अ, मीटिंग में भी बोल रहा था कि स-, टिल जनवरी, जनवरी अटेम्प्ट तक मैं आपको ये बात बोल पा रहा हूं कि जो पार्ट नहीं आता हो उसको वापस जाके कवर कर लो, लेक्चर देख लो। जनवरी के बाद ये बात नहीं बोल पाऊंगा, जब वापस पढ़ लो, नहीं बोल पाऊंगा तो बोलूंगा रिवाइज करो, इसको ऐसे करो और अच्छा करो, एसिड बेस को और अच्छा करते हैं, समझे बात को। That is the, that is the challengers today's class for all of you. और मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी, आज की क्लास थोड़ी और, और लंबी करूंगा, धीरे धीरे जाएगा। मेरे को ऐसा था ढाई घंटा बहुत है, और आप ये नहीं स्पैम मत करना बैठ गए ढाई और बना लो सर कर लो, मुझे पता है कितना करना है। मुझे लग रहा है कि JEE Advanced की PYQ को और करा सकता हूं तो मैं आपको और ऐड कर रहा हूं। अगली बार से मैं आपके JEE Advanced के PYQ ऐड कर रहा हूं, आपके लिए कर रहा हूं। मैं आइसोमेरिज्म की भी दूंगा और goc की भी दूंगा, परेशान मत हो। एटलीस्ट क्योंकि ये क्यों कर रहा हूं, ताकि आपका आइसोमेरिज्म अब लास्ट तक चलता रहे, goc लास्ट तक चलता रहे, बिखेर दूंगा सवालों को, और आंसर याद हो तो फिर तो तुम्हारी इच्छा, बाकी कोशिश करना हर कुछ सीखने की। और अगर, अगर आपको सेशन में मजा आया हो तो प्लीज जरूर लिखिएगा एंजॉय। फर्जी वाला नहीं, वाह क्या सेशन था, वाह, ये फालतू बातें नहीं। एक तो आपको आंसर करना है उसका, जो मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा हुआ बीच में, याद कर लें वहाँ पे हॉफमैन ब्रोमाइड वाला, और दूसरा सेशन वाज गुड और हम क्या क्या कवर कर सकते हैं, आप अपना सजेशन दीजिएगा तो I will think about that. मुझे लगता है कि हाँ करना चाहिए तो I will update on that part. ठीक है, चलिए आज्ञा दीजिएगा। आई होप आपको मजा आया हो। आज्ञा दीजिएगा, स्वस्थ रहें, होमवर्क करते रहें, क्वेश्चंस को अच्छे से। Bye bye, bye bye.